Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग biochemistry में चैप्टर नंबर एट जो कि हम पढ़ रहे थे मेटाबॉलिज्म, उसमें अपना नेक्स्ट लेक्चर जहां हम पढ़ने वाले हैं metabolism of proteins. Metabolism of protein. तो एक्चुअल में मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन्स कुछ और नहीं, वो होती क्या है, मेटाबॉलिज्म ऑफ अमीनो एसिड्स ही होता है। उम्मीद है प्रोटीन वाला चैप्टर जो चैप्टर नंबर थर्ड है आप लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया होगा। तो किस प्रकार अमीनो एसिड से प्रोटीन बनते हैं, ठीक है, वो सारा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में होगा। ठीक, अब जब हम लोग मेटाबॉलिज्म ऑफ प्रोटीन को पढ़ते हैं तो उसके अंदर कुछ ये चार टाइप की रिएक्शंस आती हैं, है ना। बच्चा एकदम transamination पढ़ता है, deamination, urea cycle, decarboxylation, उसे दिमाग में नहीं होता हम पढ़ क्या रहे हैं, ठीक है। तो जिस प्रकार की लिपिड के मेटाबॉलिज्म के दौरान मैंने एक चार्ट स्टार्टिंग बनवाया था जिससे कि एक बेसिक थीम आपके दिमाग में सेट हो जाए, वैसा ही कुछ यहां पर मैं स्टार्टिंग में आपके दिमाग में एक थीम सेट करूंगा, ठीक है। उससे होगा क्या, पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा कि किसके अंदर क्या पढ़ रहे हैं और क्या चीज घट रही है। डिटेल तो अंदर देखेंगे। तो आओ सबसे पहले हम लोग इसकी एक थीम समझ लेते हैं। ओके, तो थीम में हमारे पास क्या रहने वाला है, हम सबको पता है हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म पढ़ रहे हैं। और प्रोटीन का मेटाबॉलिज्म का क्या मतलब हो गया कि हमें अल्टीमेटली क्या करना है, इस प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म मतलब हमको यहां से क्या मिलने वाली है, एनर्जी मिलने वाली है। ये कॉन्सेप्ट सबके दिमाग में अब आ चुका है। अब हम सबको पता है कि protein as it is direct energy नहीं देता। प्रोटीन सबसे पहले ब्रेकडाउन होता है किसमें, अमीनो एसिड्स में। किसमें ब्रेकडाउन होता है, अमीनो एसिड्स में, ठीक है ना। कितने प्रकार के अमीनो एसिड्स होते हैं, कितने प्रकार के, यस ट्वेंटी प्रकार के होते हैं। कुछ इसेंशियल हैं और कुछ नॉन इसेंशियल हैं उसके अंदर, ठीक। अब जो ये प्रोटीन से अमीनो एसिड टूट गया, अल्टीमेटली पढ़ना हमें अमीनो एसिड्स के बारे में ही है। ये अमीनो एसिड्स के अंदर फोर टाइप्स की रिएक्शंस होती हैं, बात को समझना। इसके अंदर चार प्रकार की रिएक्शंस घटेंगी। सबसे पहली रिएक्शन घटती है इसके अंदर transamination. तो अल्टीमेटली हमारा उद्देश्य क्या है, एनर्जी का है, तो एनर्जी, एनर्जी पे भी जाएंगे। तो देखते हैं transamination, इसमें होता क्या है, transamination में जो अमोनिया ग्रुप है वो इधर से उधर ट्रांसफर होता है। अमोनिया ग्रुप जो है वो इधर से उधर क्या होता है, ट्रांसफर होता है। तो transamination होने का, जो transamination हो रहा है उसका मेन पर्पस क्या है, उसका मेन पर्पस तीन चार होते हैं, आओ देखें जरा क्यों transamination होता है इनके अंदर। तो क्यों हुआ, सबसे पहले क्यों हुआ, इसका पहला कारण था, इसके होने का पहला कारण, ठीक है, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अमीनो ठीक है, जो अम, अमी, transamination है ना, इसका मतलब क्या हो गया, ट्रांसफर ऑफ अमोनिया। जो अमीन है, जो उसके अंदर अम-, एन एच टू का ग्रुप लगा हुआ है, उसका क्या कर रहे हैं हम, रीडिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं, एक से दूसरे में पहुंचाते हैं। क्यों पहुंचाते हैं, इसके अपने रोल होते हैं, कई सारे कारण होते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अमोनिया ग्रुप हो गया। देन दूसरा क्या है इसके अंदर, आ, production, production of essential amino acids. क्या मतलब हो गया इसका, यानी कि transamination इसलिए और होता है कि हमारी बॉडी में जो, आ, सॉरी नॉन एसेंशियल क्या है ये, जो नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है उनका फॉर्मेशन हो सके, नॉन एसेंशियल का क्या हो सके, प्रोडक्शन हो सके। फटाफट टाइप करो मेरे को एसेंशियल और नॉन एसेंशियल में क्या डिफरेंस है, देखिए जरा फटाफट टाइप करेंगे एसेंशियल और नॉन एसेंशियल में क्या डिफरेंस होता है। फटाफट वन टू टाइप कर दिया, चलो। और तीसरा ऑप्शन, तीसरा ये क्यों होता है transamination, for the production of energy, for the production of energy. अब ये तो हम सबको पता ही है कि एनर्जी के लिए ही हम बेसिकली मेटाबॉलिज्म का कॉन्सेप्ट को समझ रहे हैं। तो transamination इसलिए और होता है जिससे कि हमको इसमें अल्टीमेटली जाकर के क्या मिल सके, क्या मिल सके, एटीपी मिल सके। और तीसरा इसकी वजह होती है कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन। जो नाइट्रोजन होता है ना, उसको एक जगह इकट्ठा करना, नाइट्रोजन को कंसंट्रेट, नाइट्रोजन को एक मतलब भाई जब, जब ये transamination होता है तो जो नाइट्रोजन एन एच टू वाला जो ग्रुप है वो किसी एक खास कंपाउंड के ऊपर ले जा करके ट्रांसफर कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, किसी एक खास ग्रुप के ऊपर ले जा करके ट्रांसफर कर दिया जाता है। और वो क्या होता है, कंसंट्रेट, जब हम लोग क्या कर रहे हैं, कंसंट्रेट कर रहे हैं नाइट्रोजन को, किसके रूप में करते हैं, वो जो रूप है कंसंट्रेशन ऑफ नाइट्रोजन का in the form of glutamate. किसके रूप में कर रहे हैं हम लोग, यानी कि हम लोग ढेर सारे क्या करते हैं, हम लोग मतलब हमारी बॉडी क्या बना रही है, ग्लूटामेट। अब डिपेंड करेगा वो transamination क्यों कर रहा है, एनर्जी के लिए कर रहा है या कंसंट्रेट कर रहा है नाइट्रोजन को ग्लूटामेट की फॉर्म में कन्वर्ट करता चला, चला जा रहा है। क्यों कन्वर्ट कर रहा है ग्लूटामेट की फॉर्म में, आगे जाकर के उसको नाइट्रोजन को बॉडी से बाहर निकाल देगा।
आगे जाके नाइट्रोजन को बॉडी से किसके रूप में बाहर निकालता है? यूरिया के रूप में। किसके रूप में? यूरिया के रूप में। तभी हम आगे जाके क्या देखेंगे? Urea cycle. ये चार पॉइंट क्लियर हुए। देखो अभी प्रोटीन से क्या हुआ? अमीनो एसिड आया। अमीनो एसिड के अंदर ये चार टाइप की रिएक्शंस हो रही है, मतलब ये अमीनो एसिड जो अमीनो एसिड है transamination करता है, यानी कि ट्रांसफर ऑफ अमीनो ग्रुप हो रहा है। और क्यों हो रहा है उसके ये बेसिक चार रीजन है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? यहां तक बातें क्लियर हो गई, ठीक है ना। और अभी हम आगे पढ़ेंगे कि ग्लूटामेट क्या करता है। ग्लूटामेट में एक रिएक्शन होती है deamination, जिससे कि हमको फ्री अमोनिया मिलेगी। क्या मिलेगी? Free ammonia. तो ध्यान रखेंगे हमारे लिए यहां पर क्या इंपॉर्टेंट है, ये दोनों तो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, हमको ये डिटेल में पढ़ेंगे आगे जाकर के एनर्जी कैसे बन रही है और ये किस प्रकार से फ्री अमोनिया बन रहा है। तो ये दो पॉइंट हमारे लिए आगे जाके टॉपिक में कन्वर्ट होंगे। तो ये उम्मीद कर रहा हूं कि जो पहली हेडिंग है इसको डिटेल में पढ़ेंगे। transamination आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि transamination क्यों हो रहा है, यानी कि अमोनिया का ट्रांसफर क्यों हो रहा है, कैसे होता है, वो सब देखेंगे बाद में। अभी नेक्स्ट इसके बाद जब ये हो जाएगा, यानी कि अगले स्टेप में क्या आएगा, अगर ये वाला स्टेप हो रहा है तो अगला स्टेप क्या होने वाला है? deamination. यहां पे क्या हो रहा है? प्रोडक्शन ऑफ फ्री अमोनिया या liberation of free ammonia, liberation of free ammonia, ठीक है। अगर ये वाला स्टेप होगा तो इसमें फिर आगे जाके क्या बनेगा हमारे पास? फ्री अमोनिया बन रही है। क्या बन रही है? फ्री अमोनिया बन रही है। यहां तक बात क्लियर हुई? देखो transamination, उसके बाद deamination. अगर ये वाला स्टेप होगा तो deamination होगा, ये वाला स्टेप होंगे तो फिर दूसरे स्टेप चले जाएंगे, ठीक है। ये वाले स्टेप से deamination जुड़ा हुआ है। अब जो फ्री अमोनिया है ये आगे जाकर के क्या करेगी? urea cycle के, urea cycle, ये अमोनिया urea cycle में चली जाती है और क्या बनाती है? यूरिया बना देती है, जो कि यूरिन से बाहर हो जाती है। और इसीलिए हम लोग तीसरी हेडिंग हमारी यहां पर क्या रहेगी पढ़ने के लिए? urea cycle रहेगी। Transamination, deamination, urea cycle connected हो गए तीनों, दिमाग में सेट करें। यही चीज बच्चों को कंफ्यूजन करती है, बच्चा रैंडम पढ़ लेता है, तीनों को आपस में कनेक्ट नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से उसमें आने वाले सवाल वो गलत कर देता है, या क्वेश्चन कोई घुमा के पूछ लेगा तो गलत कर देगा, क्योंकि एग्जिट एग्जाम और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब घुमा के पूछ देगा तो ये तीनों पॉइंट आपस में कनेक्टेड होने चाहिए आपके दिमाग में, ठीक है। ये बात उम्मीद है क्लियर होगी होगी। urea cycle, अब urea cycle हो गई तो देखो बेसिकली देखा जाए तो ammonia acid, sorry amino acid क्या हुआ, transamination हुआ। अगर ये वाली घटना घटती है तो deamination हो जाएगा, यानी कि अमोनिया बनेगा, यूरिया बनेगा, बाहर हो जाएगा। थर्ड पॉइंट घटेगा तो हमको एनर्जी मिल जाएगी। ये दो पॉइंट घटते हैं तो ये होता है जो कि हमारे सिलेबस में नहीं है, ऊपर वाले दो पॉइंट को डिटेल में पढ़ने के लिए हमारे सिलेबस में नहीं है। ओके, तो अब जो चौथा पॉइंट है उसका क्या काम है, decarboxylation. बच्चा सोचता है decarboxylation भी इसी का ही हिस्सा है, गलत। decarboxylation ऊपर के तीन का हिस्सा नहीं है, वो एक अलग चीज है, ठीक है, वो एक अलग चीज है। तो मैं आप लोगों को क्लियर करूं, मैं यहां पर बच्चा यहां पर सबसे ज्यादा कंफ्यूज होता है। तो जो चौथा पॉइंट हम देखेंगे यहां पर decarboxylation. मैं फिर कहूंगा ये चारों पॉइंट को दिमाग में सेट करना चाहो तो भले ही इसके बाद वीडियो थोड़ी देर के लिए पॉज करके इसको इसी तरह से लिख करके दिमाग में सेट करना कि ये तीन पॉइंट तो आपस में कनेक्टेड हैं, decarboxylation कनेक्टेड नहीं है। decarboxylation में क्या होता है बेटा, इसमें अगर आप लोगों को अमीनो एसिड का याद हो स्ट्रक्चर याद है कि नहीं है, यही तो होता है। तो इस decarboxylation में क्या होता है, ये जो सीओओ वाला ग्रुप होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का सीओओ, ये बाहर निकल जाता है और जो बचा हुआ, जो बचा हुआ है वो क्या बच गया, अमीन हो गया। जैसे ये बाहर निकल गया तो बचा हुआ कंपाउंड क्या कहलाता है, अमीन। ये जैसे ही बाहर निकल जाएगा तो बचा हुआ कंपाउंड क्या कहलाएगा, अमीन, है ना। जैसे मान लो C H three N H two, ये क्या अमीन है ना, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। यहां पर जो अमीन बनते हैं, हिस्टामाइन हो गया, ठीक है, तो इस टाइप से वो न्यूरोट्रांसमीटर भी होते हैं हमारी बॉडी में, हार्मोन्स भी होते हैं। तो जो अमीन्स यहां पे बनते हैं ये हमारी बॉडी में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं फिजियोलॉजिकली। फिजियोलॉजिकली का मतलब हमारी बॉडी में बहुत सारे फंक्शंस में वो हेल्प करते हैं। फिर कह रहा हूं बेटा लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा, लेकिन कुछ चारों पॉइंट आपस में, मतलब ये तीन तो कनेक्टेड थे, फिर ये भी साथ में करेंगे, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है ये, तो आप आराम से मुंह धुल लीजिए अब, ठीक है, कॉपी पेन ले लो, ठीक है, क्योंकि लेक्चर साथ साथ में जो जो चीजें पॉज करके वहीं के वहीं नोट करते चलेंगे, और जहां पे लगे कंफ्यूजन हो रही है तुरंत वहां पॉज करके उसको लिंकअप करेंगे ऊपर से, अदरवाइज ये पूरा चैप्टर खिचड़ी हो जाएगा। बिल्कुल ध्यान रखेंगे, खिचड़ी यहीं हो जाता है क्योंकि बच्चा इन तीनों को कनेक्ट नहीं कर पाता तो खिचड़ी वहीं हो जाती है। तो आपको ये चीज लेके चलने की ये तीनों कनेक्टेड किस प्रकार हैं। और जो decarboxylation है वो ऊपर से बिल्कुल अलग है, ये अपना एक अलग कहानी है decarboxylation की। कब होती है? जब हमारी बॉडी को कुछ अमीन्स की जरूरत होती है, जो कि हमारी बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट केमिकल है, ठीक है। तो जो अमीन्स हैं ये फिजियोलॉजिकली एक्टिव कंपाउंड्स होते हैं। देखेंगे जब हम पढ़ेंगे इसको, यानी कि हमारी बॉडी में कुछ ना कुछ काम करवाते हैं जो कि हमारी बॉडी को आ, सही रूप से चलने के लिए जरूरी होते हैं। बात क्लियर हो गई। इसका है तो मेटाबॉलिज्म का ही हिस्सा, मेटाबॉलिज्म हो रही है कुछ ना कुछ, है ना। तो मेटाबॉलिज्म में अभी हम बेसिकली एक मेटाबॉलिज्म जो बेसिकली कर रहे थे वो एनर्जी के प्रोडक्शन के लिए सीख रहे थे, लेकिन इसके अंदर सारी दे दी, एनर्जी वाली भी दे दी, यूरिया को बाहर निकलने वाली भी दे दी, और मेटाबॉलिज्म होकर के जो कुछ कंपाउंड बनेंगे हमारी बॉडी के लिए जो इंपॉर्टेंट है वो भी कर, करवा दी। इसीलिए चारों रिएक्शन इसके अंदर काउंट की गई हैं। बात समझ में आ रही है? चारों रिएक्शंस दिमाग में सेट हुए, इनको अब डिटेल में देखेंगे, ठीक है। ले लिया कॉपी पेन, पानी वानी पी लिया, रिलैक्स, ओके स्टार्ट करें, कर दें स्टार्ट। चलो स्टार्ट करेंगे transamination से, या उससे पहले हम कुछ बेसिक पढ़ेंगे पहले। तो यानी कि सबसे पहले क्या पढ़ना है हमको, इंट्रो। सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, इंट्रो, हमेशा की तरह जो कि जरूरी होता है, वहां से कई बार सवाल आते हैं। चलें, ये चारों point clear, good. Now protein metabolism introduction start कर रहे हैं बेटा अब, ठीक है। अब क्या कह रहा है, the protein are most abundant organic compound and constitute a major part of the body dry weight. सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला ऑर्गेनिक कंपाउंड है ये। सबसे ज्यादा मात्रा में कोई ऑर्गेनिक कंपाउंड पाया जाता है, ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो वो प्रोटीन्स हैं, ठीक है, हमारी बॉडी में जो कंपाउंड्स पाए जाते हैं। और बॉडी का ड्राई वेट, यानी कि ड्राई वेट का मतलब क्या है, बॉडी से अगर जितना भी प्रोटीन है वो सूखी मात्रा में, एक तरह से हम ऐसा कह सकते हैं कि जैसे कि हम लोग ऐश वैल्यू इसे कहते हैं, सुखा के बॉडी को सुखा, पानी वानी सब हटा दिया जाए, उसको सुखा लिया जाए, तो लगभग लगभग 10 से 12 केजी प्रोटीन होती है एक अडल्ट के अंदर, ठीक है। एक अडल्ट के अंदर कितना है, 10 से 12 किलो प्रोटीन होती है। Proteins are nitrogen containing macromolecules, ठीक है, ये आपका सिंपल सा एक एमसीक्यू बन सकता है। Consisting of L alpha amino acid as repeating unit, ठीक है ना, उसके अंदर बार बार क्या होती है, एल अल्फा अमीनो एसिड। किस प्रकार के amino acids, alpha beta gamma delta, हर एक प्रकार की होती हैं। अल्फा बीटा गामा डेल्टा क्या होती है ये, हम लोग जो अमीनो एसिड पढ़ते हैं सी ओ ओ एच, और ये रहा मेरा एन एच टू यहां लगा होता है, आर ये लगा होता है और एच ये लगा हुआ है। तो फंक्शनल ग्रुप के जस्ट बाद वाला कार्बन क्या कहलाता है, अल्फा। इसी प्रकार फंक्शनल ग्रुप के ये वाला कार्बन अल्फा, ये बीटा, ये गामा और ये डेल्टा कहलाता है, है ना। तो अगर ये मेरा अमीन ग्रुप, ठीक है, ये अल्फा है क्योंकि अल्फा पे अमीन लगा हुआ है, अगर यही मेरा अमीन यहां लगा होता है एन एच टू, तो इसमें कहता है बीटा, यहां लगा होगा एन एच टू, तो इसमें कहूंगा delta amino acid, delta amino acid कह दूंगा मैं, ठीक है। तो ये एल एल लिवोरोटेटरी डेक्स्ट्रोरोटेटरी वाला कॉन्सेप्ट आ जाएगा यहां पर।
एल और डी, सॉरी ये एल और डी वाला कॉन्सेप्ट है, ये कौन सा है, एल और डी जो हम लोगों ने कार्बोहाइड्रेट में पढ़ा था, ठीक है, ये वो वाला कॉन्सेप्ट वाला एल हो गया। तो आपको ये एमसीक्यू के तौर पे ध्यान रखना कि हमारी बॉडी में जो प्रोटीन्स है उसमें एल अल्फा अमीनो एसिड्स पाई जाती है, कौन सी वैरायटी पाई जाती है, ठीक है। ये इंट्रोडक्शन इसलिए जरूरी है क्योंकि वन मार्क्स पूछा जा सकता है। The proteins on degradation, degradation मतलब टूटने के बाद, प्रोटियोलाइसिस वर्ड होता है जब प्रोटीन टूटता है, रिलीज इंडिविजुअल अमीनो एसिड, जब प्रोटीन टूटेगा तो वो एक एक अलग अलग अमीनो एसिड दे देगा। प्रोटीन जब ब्रेक करेगा तो अमीनो एसिड दे देगा, यानी कि जो उसके अंदर जितने भी अमीनो एसिड लगे होते हैं, अगर आपको प्रोटीन वाले चैप्टर में प्रोटीन कैसे बना है वो याद होगा, तो प्रोटीन को जब तोड़ेंगे तो जिससे बना है यानी कि अमीनो एसिड से बने हुए वो सारे अमीनो एसिड्स अलग अलग हो जाते हैं। Each one of the 20 naturally occurring amino acid undergo its own metabolism and perform specific function. फिर कह रहा है जब वो टूट जाएगा, टूटने के बाद जो भी अमीनो एसिड अपना अलग-अलग हो गया है, हर एक अमीनो एसिड इंडिविजुअली, ठीक है, amino acid undergo its own metabolism, वो अपना खुद का, हर किसी का अपना खुद का एक अलग मेटाबॉलिज्म है, सबका अपना एक अलग तरीका है मेटाबॉलाइज होने का, ठीक है, सबका अपना एक अलग तरीका है मेटाबॉलाइज होने का, ठीक है ना। तो वो 20 यानी कि हम कह सकते हैं 20 है तो 20 अपना अलग-अलग तरीके से मेटाबॉलाइज होते हैं। इसीलिए metabolism of protein is equal to, uh, metabolism of amino acids. Okay, Some of the amino acid also serve as precursor for synthesis of many biologically important compound. देखो ये चीज मैं बता रहा था, कुछ कंपाउंड्स बनते हैं जैसे कि मेलानिन, सीरोटोनिन, क्रिएटिनिन, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत जरूरी है, बॉडी के फंक्शन कर, आ, फंक, बॉडी को प्रॉपर फंक्शन करने के लिए, ठीक है। तो कुछ जो है अमीनो एसिड वो प्रिकर्सर का काम करते हैं, यानी कि इनके फॉर्मेशन में लग जाएंगे कुछ, कुछ का decarboxylation होने के बाद जो अमीन बनते हैं वो काम में आते हैं, कुछ डायरेक्ट काम में चले जाते हैं। Certain amino acids may directly act as neurotransmitter. कुछ अमीनो एसिड डायरेक्टली न्यूरोट्रांसमीटर की तरह एक्ट करेंगे, जैसे कि ग्लाइसिन, एस्पार्टेट और ग्लूटामेट। ये हमारे न्यूरोट्रांसमीटर की तरह बिहेव करते हैं डायरेक्टली, मतलब जैसे ब्रेक करेंगे तुरंत न्यूरोट्रांसमीटर की तरह बिहेव करने लगते हैं। उम्मीद है अब आप लोगों को न्यूरोट्रांसमीटर पता होगा, है ना। फार्माकोलॉजी के चैप्टर 2 में न्यूरोट्रांसमीटर को बहुत डिटेल में समझ लिया था हम लोगों ने। Good. Amino acids enter the cells against a concentration gradient by active transport. जो अमीनो एसिड्स हैं काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो सेल के अंदर ये कैसे जाते हैं? बाय एक्टिव ट्रांसपोर्ट, यानी कि एनर्जी के द्वारा पूरे के पूरे ढकेल दिए जाते हैं सेल के अंदर, एनर्जी खर्च करके बिल्कुल भी वेस्ट नहीं किया जाता है, ठीक है, against a concentration gradient. An adult has 100 gram of free amino acid. एक एवरेज एडल्ट की बात करें तो उसकी बॉडी में लगभग लगभग 100 ग्राम अमीनो एसिड फ्री होती है। फ्री मतलब फ्रीली है, वो लगातार उसमें आती भी रहती है, उससे निकलती भी रहती है, देखेंगे अभी उसका कॉन्सेप्ट, ठीक है। Which represent the amino acid pool of the body. Very important, amino acid pool ये पूछा जाता है। पूल का मतलब जो अमीनो एसिड फ्री फॉर्म में, मतलब फ्री फॉर्म में पड़ी हुई है, किसी दूसरे रूप में नहीं है, अपने ओरिजिनल रूप में है।
उसमें अगर हम बात करें तो ग्लूटामेट और ग्लूटामाइन नाम के जो दो अमीनो एसिड हैं ये लगभग लगभग 50% होते हैं। किसमें? 100 ग्राम वाले में, यानी कि लगभग 50 ग्राम होंगे। And essential amino acids about 10% of the body pool, ठीक है ना। और ये ग्लूटामेट और ग्लूटामाइन जो है वो 10% इसेंशियल अमीनो एसिड का भी हिस्सा होते हैं। बात समझ में आ रही है? चलो ये लाइन अगर थोड़ा सा कंफ्यूजन लगती है तो उसको छोड़ सकते हो, अदरवाइज हम इस पॉइंट को देखते हैं कि जो 100 ग्राम फ्री अमीनो एसिड है उससे कहने का क्या मतलब है। तो जब भी आपसे क्वेश्चन आएगा अमीनो एसिड पूल को लेकर के, तो अमीनो एसिड पूल का मतलब है कि हमारी बॉडी में हर समय एट एनी टाइम, इस समय अगर मैं अपनी बॉडी में फ्री अमीनो एसिड को निकाल करके वेट करने की कोशिश करूंगा तो कितनी मिल जाएगी मेरे को? 100 ग्राम मिल जाएगी। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। देखो कैसे ये 100 ग्राम किस प्रकार से है। ये जो 100 ग्राम है इसमें लगातार चीजें आ भी रही हैं और इससे लगातार चीजें निकल भी रही हैं, यानी कि इसमें लगातार नया अमीनो एसिड ऐड भी होता रहता है और इससे अमीनो एसिड कुछ बॉडी में काम करने के लिए निकलते भी रहते हैं। तो देखो बॉडी का जो प्रोटीन है लगभग 10 से 12 केजी ऊपर हमने देखा था, वो टूटता है पर डे लगभग कितना, 350 से 400 ग्राम रोज टूटेगा और फ्री अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो पहला पॉइंट इन, अंदर आने का। दूसरा डाइटरी प्रोटीन जो हम खाना खाते हैं वो लगभग 40 से 100 ग्राम रोज इसमें आके ऐड होता है, दूसरा पॉइंट। तीसरा point synthesis of non essential amino acid, ये वेरिएबल रहता है। सोर्सेस, जो नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड है वो बॉडी खुद से बना लेती है और इसके अंदर ऐड कर देगी। तो ये 1, 2 और 3 तरीके से तो इनपुट आ गया। इन 3 तरीके से क्या हो गया, इनपुट हो गया। अब आउटपुट की बात करें, जो प्रोटीन यहां पर आई है लगभग देखो जितनी प्रोटीन टूटती है लगभग लगभग उतनी ही प्रोटीन वापस से बॉडी की प्रोटीन में कन्वर्ट भी हो जाती है। ठीक है, पहला। ठीक है, दूसरा क्या, synthesis of non protein compound. तो हमारे पास जो अमीनो एसिड्स हैं वो कुछ नॉन प्रोटीन कंपाउंड्स भी बनाते हैं बॉडी के अंदर, जो कि प्रिकर्सर अभी हमने देखा था, मतलब उसमें हेल्प करते हैं नॉन प्रोटीन कंपाउंड बनाने में, जैसे कि क्रिएटिन है, पोरफायरिन है, फॉस्फोलिपिड्स हैं, प्यूरिन्स हैं, पायरिमाइडिन्स हैं। तो यहाँ खर्च हो जाते हैं, ये यहाँ खर्च हो गए, यहाँ खर्च हो गए। कार्बोहाइड्रेट और फैट ध्यान रखें, जो आप लोग कहते हैं ना, मैं एक बार आपको पहले ही बताया था कि जो अगर एक्स्ट्रा प्रोटीन खा रहे हैं तो ये आपकी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट और फैट के रूप में जाकर के स्टोर हो जाता है। तो ये कतई ना सोचे कि हम प्रोटीन ही खाएंगे तो हम मोटे नहीं होंगे, फालतू की प्रोटीन खाओगे तो बीमारी भी लग सकती है और वो कार्बोहाइड्रेट और फैट के रूप में जमा भी हो जाती है। और अच्छा, ये तीसरा था। चौथा जो इसका बाहर निकलने का है तरीका बॉडी से, वो है एनर्जी के रूप में, यानी कि एटीपी के रूप में ये कन्वर्ट होगी और उसने हमको क्या दे दिया, एनर्जी दे दी। और पांचवा क्या है, protein loss from body mostly as urea, और यू, मतलब यूरिया निकल जाती है यूरिन के फॉर्म में, है ना, प्रोटीन जो टूट टूट के यूरिया के फॉर्म में यूरिन से निकलती चली आ रही है। तो ये सोर्सेस थे तीन प्रकार से बॉडी के, मतलब फ्री अमीनो एसिड में ऐड होता है और लगातार इस अमीनो एसिड से बाहर की तरफ अमीनो एसिड निकलते हुए रहते हैं, तो इसको हम कहते हैं अमीनो एसिड पूल कहते हैं।
किसी भी समय अगर हम देखेंगे, अगर यहां पर इन तीनों से मिलकर के 10 ग्राम अंदर आ रहा है तो तुरंत 10 ग्राम बाहर भी जा रहा होगा किसी ना किसी तरीके से। तो यहां पर हमेशा 100 ग्राम मेंटेन रहता है। बात समझ में आई? This is your amino acid pool. अब हम बारी बारी से देख लेते हैं सोर्सेस को और यूटिलाइजेशन को। ये सोर्सेस थे और ये यूटिलाइजेशन है, मतलब खर्च होने हो रहे हैं। बेटा थोड़ा सा धीमा चल रहा हूं मैं, ठीक है ना, ताकि कॉन्सेप्ट आपको अच्छे समझ में आए। जिसको लगता है कि हाँ चीजें क्लियर है वो लोग थोड़ा सा वीडियो को फास्ट करके देख सकते हैं। अब इसी में एक हेडिंग आती है हमारे पास जो सोर्सेस ऑफ अमीनो एसिड है, ठीक है, कौन कौन से थे हमारे पास, उसमें एक वर्ड आता है turnover of body protein, intake of dietary protein and synthesis of non essential amino acid. तो यहां पर हम लोगों ने डाइटरी प्रोटीन और सिंथेसिस ये तो देख लिया, प्रोटीन ब्रेकडाउन। तो यहां पर एक वर्ड आता है टर्नओवर, जिसके के ऊपर क्वेश्चन भी आया हुआ है, what is the meaning of protein turnover. ठीक है, क्या होता है protein turnover? The protein present in the body, जो हमारी बॉडी में प्रोटीन मौजूद है, इज इन डायनेमिक स्टेट, है ना, dynamic state, equilibrium is in dynamic state, dynamic बार बार आता है। डायनेमिक का मतलब क्या है? ये हमेशा चलायमान है, चलायमान, ठीक है ना। मतलब ये 100 ग्राम मैंने क्या बताया हर समय दिख रहा है, तो क्या 100 ग्राम फिक्स है? नहीं, हमको देखने से लग रहा है 100 ग्राम है, बट उसी समय यहां पे लगातार ऐड भी हो रहा है और लगातार यहां से निकल भी रहा है। तो एक्चुअल में ये वाली प्रोटीन कांस्टेंट नहीं है, इसके अंदर नई अमीनो एसिड ऐड भी हो रही है, प्रोटीन नहीं सॉरी अमीनो एसिड, नई अमीनो एसिड ऐड भी होता जा रहा है और निकलता भी जा रहा है। इसको हम कुछ ऐसा समझ सकते हैं कि मेरे पास एक बकेट है, उस बकेट में मैंने एक छेद कर दिया, ठीक है, और मेरे पास एक टैप है, क्या है, टैप है, इस टैप से इसमें पानी भरा हुआ है, क्या भरा हुआ है इसके अंदर, वाटर है। इसके अंदर लगातार एक दो जैसे बूंद गिरती है, ठीक है, दो बूंद अगर अंदर आती है तो दो बूंद बाहर भी निकल जाती हैं। तो क्या ये पानी फिक्स है? नहीं, इसमें लगातार फ्रेश वाटर आता जा रहा है क्योंकि बूंद बूंद करके पुराना पानी निकलता भी चला जा रहा है। लेकिन यहां देखने से अगर केवल इसको देखूं, ये लेवल हमेशा बराबर दिखता है मेरे को 100 एम एल का, तो ये मेरे को फिक्स दिखाई पड़ेगा। बट मैं क्या कहूंगा, ये जो वाटर है ये डायनेमिक है, लगातार डायनेमिक मोशन में है, ये रुका हुआ दिख रहा है बट रुका हुआ है नहीं, दैट इज कॉल्ड डायनेमिक। इसको हम लोग क्या कहते हैं, डायनेमिक कहते हैं। तो जो प्रोटीन है वो डायनेमिक स्टेट में है। It is estimated that about 300 से 400 gram of protein per day is constantly degraded and synthesized, which represent the body protein turnover. तो पर डे लगभग जो ये प्रोटीन 300 से 400 ग्राम प्रोटीन लगातार जो टूट करके इसमें आती है और वापस से बन भी जाती है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, प्रोटीन टर्नओवर कहते हैं। मतलब पर डे कितना बॉडी का प्रोटीन टूट करके अमीनो एसिड में जा रहा है और अमीनो एसिड से वापस टूट करके बॉडी का प्रोटीन बन जा रहा है। क्लियर?
Okay, there is a wide variation, बहुत बड़ा वेरिएशन है in the turnover of individual protein. अगर हम एक एक अलग अलग प्रोटीन की बात करें तो सभी के, आ, टर्नओवर अलग अलग होते हैं, ठीक है। ये हमें एक कॉमन बात कर दी यहाँ पर, जैसे कि हमने कॉमन बोल दिया 300-400 ग्राम प्रोटीन पर डे, टोटल की बात कर दी। लेकिन अगर एक एक प्रोटीन की बात करें तो कोई बहुत ज्यादा टूट रही होगी और बन रही होगी, कोई बहुत कम टूट रही होगी और बन रही होगी, ठीक है ना। इस मान लो 400 ग्राम में कोई 1 ग्राम ही टूट रही होगी और बन रही होगी, कोई मान लो 10 ग्राम टूट रही होगी और 10 ग्राम ही बन रही होगी। तो एक एक प्रोटीन की अगर हम बात करें इंडिविजुअल प्रोटीन की, तो सबका अलग अलग है। फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के तौर पर the plasma proteins and digestive enzymes are rapidly degraded, तुरंत ही टूटते हैं, बहुत जल्दी टूटते हैं। Their half life being in hour, यानी कि एक, अ, घंटे के अंदर ही वो टूट जाते हैं या एक, एक दिन में ही टूट जाते हैं और वापस बन भी जाते हैं। द स्ट्रक्चरल प्रोटीन, जैसे कि हमारा कोलेजन वगैरह है, जो हमारी बॉडी, जिससे हमारी बॉडी बनी हुई है, have long half life often in month and year. और जो हमारी कोलेजन प्रोटीन है उसको टूटने में महीनों से लेकर सालों तक भी लग जाते हैं और बनने में भी इतना समय लग जाता है। ये बात समझ में आ रही है? तो टर्नओवर नंबर जो अगर हम इंडिविजुअल प्रोटीन की बात करें तो वो सभी का क्या रहेगा, अलग-अलग रहेगा, ठीक है, क्लियर है। तो पहला टर्नओवर नंबर हो गया। दूसरा क्या है, डाइटरी प्रोटीन, जो हम खाना खाते हैं उससे भी हमारा प्रोटीन बॉडी में, मतलब अमीनो एसिड पूल में अमीनो एसिड ऐड होता है। तो there is regular loss of nitrogen from the body due to degradation of amino acid. Nitrogen का लगातार नुकसान हो रहा है, ठीक है, लॉस हो रहा है बॉडी में, क्योंकि लगातार अमीनो एसिड हमारा ब्रेक करता रहता है। It is estimated that about 30 to 50 gram of protein is lost every day from the body and must therefore be supplied daily in diet to maintain nitrogen balance. ठीक है, अब जो ये वाला प्रोटीन यानी कि जो हमारी बॉडी से ही लॉस हो गया है इस यूरिया की फॉर्म में, ये तो वापस आएगा नहीं, इसमें तो बॉडी से ही टूटा वापस बॉडी में बन गया, लेकिन जो बॉडी से बाहर निकल गया है उसको डाइट के रूप में खाने से, खाना खा करके उसकी पूर्ति करना जरूरी है। ये लगभग कितना है, यहाँ 40 से 100 दे रखा है, ठीक है, तो थोड़ा थोड़ा वेरिएशन हो जाता है, यहाँ पे 30 से 50 दे रखा है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है। The purpose of dietary protein is to supply amino acid, particularly the essential one. Main purpose क्या है, जो इसेंशियल अमीनो एसिड यूरिन के माध्यम से बाहर चले गए हैं वो हमारी बॉडी में वापस आ जाए खाना खा करके, ठीक है ना, क्लियर हो गया। नोट, नोट क्या है, there is no storage form of amino acid as in the case of carbohydrates and lipids. जिस प्रकार से कार्बोहाइड्रेट्स और लिपिड्स हमारी बॉडी में स्टोर हो जाते हैं, ठीक है ना, अमीनो एसिड हमारी बॉडी में स्टोर नहीं होते हैं, ठीक है, मार्क करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट ये। The excess intake of amino acids are metabolise, जो हम ज्यादा मात्रा में अगर खा लेंगे तो वो मेटाबोलाइज हो जाएगा, ठीक है, ऑक्सीडाइज टू प्रोवाइड एनर्जी, या तो वो एनर्जी के रूप में खर्च होना शुरू हो जाएगा, ठीक है, कन्वर्टेड टू ग्लूकोज और फैट, और ज्यादा खा रहे हो तो वो ग्लूकोज या फैट में कन्वर्ट हो जाता है, वो अमीनो एसिड के फॉर्म में, प्रोटीन के फॉर्म में स्टोर नहीं होता है। तो amino group are lost as urea and excreted.
जो जो अमीनो ग्रुप है वो यूरिया की फॉर्म में यूरिन से और एक्सक्रीटेड या फिर पॉटी से बाहर निकल जाता है। बात समझ में आ रही है? यानी कि हम प्रोटीन को अपनी बॉडी में स्टोर नहीं कर सकते। Clear? Now synthesis of non essential amino acid. 10 out of 20 natural occurring amino acids can be synthesized by the body which contribute to the amino acid pool. ठीक है ना? तो जो नॉन इसेंशियल अमीनो एसिड है लगभग 10, कहीं कहीं पे 9 है, कहीं कहीं पे 10 इसकी गिनती हो रही है, ठीक है, वो हमारी बॉडी खुद ही बना लेती है और क्या करती है, आ, जब वो खुद बना लेती है तो अमीनो एसिड पूल से उसकी क्या होती है, उतनी ही कमी हो जाएगी। तो ये तीन थे, सॉरी ये सोर्सेस हैं, प्रोटीन टर्नओवर, डाइटरी प्रोटीन और synthesis of non essential amino acid. ये तीनों मिलकर के अमीनो एसिड पूल में अमीनो एसिड को बढ़ा रहे हैं, ठीक है। अब यूटिलाइजेशन की बात कर लें, यानी कि जो ऊपर टेबल था उसी को मैं यहाँ एक्सप्लेन कर रहा हूं क्या क्या रहेगा इसके अंदर। तो utilization of amino acid from the body pool, body से जो फ्री अमीनो एसिड है 100 ग्राम का, उसमें से किस, किस प्रकार से चीजें इस्तेमाल होती है। तो लगभग most of the body protein लगभग 300 से 400 ग्राम, ठीक है, per day degraded are synthesized from the amino acid pool. जो टूटती है वही अमीनो एसिड पूल से क्या होती है, बनती है, यूटिलाइज हो रही है। दीज इंक्लूड, अब इसमें क्या क्या है, एंजाइम्स हैं, हार्मोन्स हैं, इम्यूनोप्रोटीन्स हैं, यानी कि हमारी एंटीबॉडीज हैं, कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन्स हैं, एटसेट्रा। चीजें रिपीट हो रही हैं, ठीक है। फिर कह रहा हूं, अगर आपको लगता है कि समझ में आ गया तो इसको आप थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके देख सकते हैं। तो यूटिलाइजेशन हम लोग, यूटिलाइजेशन मतलब कहां से यूटिलाइज कर रहे हैं हम लोग, यहां से ये यूटिलाइजेशन वाला पार्ट स्टार्ट हो गया, ठीक है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला। Second, many important nitrogen compound, कई सारे इंपॉर्टेंट नाइट्रोजन कंपाउंड होते हैं जैसे कि porphyrin, purine, pyrimidine etcetera are produced from the amino acid. ये अमीनो एसिड से बनते हैं, ठीक है। About 30 gram of protein is daily utilized for this purpose. लगभग 30 ग्राम प्रोटीन इनको बनाने में रोज खर्च हो जाती है। तो इस प्रकार हमारी बॉडी से अमीनो एसिड बाहर निकलता है, बाहर निकलता मतलब कम होता है हमारी बॉडी में। Generally about 10 to 15% of body energy requirement are met from the amino acid. लगभग ऐसा मान लो कि जो पूरे दिन की एनर्जी का अगर हम काउंट करें तो 10 से 15% की जो एनर्जी होती है वो अमीनो एसिड एटीपी में कन्वर्ट करके हमको प्रोवाइड करवाता है। यानी कि जितनी एनर्जी प्रोटीन से हमें मिल जाएगी उतना ही हमारा फैट और कार्बोहाइड्रेट बच जाएगा। The amino acids are converted to carbohydrates and fat. अगर एक्स्ट्रा खा रहे हो तो वो कार्बोहाइड्रेट और फैट में कन्वर्ट हो जाता है। This becomes predominant when the protein consumption is more than the body requirement. ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब प्रोटीन की रिक्वायरमेंट आ, जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो कम है और हम खा ज्यादा रहे हैं। क्लियर है? तो यूटिलाइजेशन में हमने इसको देख लिया, तो ये तीनों पॉइंट हमारे कवर हो गए मेन में जो यूटिलाइजेशन के थे कि किस प्रकार से बॉडी यूज करती है अमीनो एसिड्स को। बात समझ में आ गई? तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट हमने क्या सीखा, फिर से रिपीट कर दूं। सबसे पहला कॉन्सेप्ट हमने सीखा है अमीनो एसिड पूल का। क्या होता है अमीनो एसिड पूल? तो अमीनो एसिड पूल कुछ नहीं है, एक 100 ग्राम का फ्री अमीनो एसिड है, इसमें लगातार ऐड होते रहती है, इससे लगातार जो अमीनो एसिड है कुछ ना कुछ काम के लिए बाहर निकलती रहती है। ओके, अब हम लोग आते हैं अपना next metabolism of amino acid. जो अमीनो एसिड है अब उसके मेटाबॉलिज्म की बात करें, यानी कि जब वो यूटिलाइज होगा तो यूटिलाइज होगा तो कैसा होगा मेटाबॉलिज्म, जैसे एनर्जी के रूप में जाएगा तो मेटाबॉलिज्म होगा, कार्बोहाइड्रेट फैट बनेगा तो मेटाबॉलिज्म होगा। तो अब हम उसके अंदर उसको डिटेल देखने जा रहे हैं, ठीक है, कि मेटाबॉलिज्म बेसिकली क्या आ जाएगा, इसका यूटिलाइजेशन आ गया हमारे पास, ठीक है। तो आओ समझे जरा, ये देखो क्या है अमीनो एसिड जो है, ठीक है, पहला कहां जा रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस, जो टिश्यूलर प्रोटीन है, जो हमारी बॉडी का जो प्रोटीन था, ठीक है, वो बनेगा। बात समझ में आ रही है, ठीक है। और ये वाला प्रोटीन वापस से अमीनो एसिड, ये अमीनो एसिड पूल है बेटा, ये ये क्या है, अमीनो एसिड पूल। अब जरा हम लोग इसको मेटाबॉलिज्म के रेस्पेक्ट में समझ रहे हैं। पहला मेटाबॉलिज्म क्या होगा, प्रोटीन सिंथेसिस, यानी कि बॉडी का प्रोटीन बनेगा। यहाँ स्टार लगा हुआ मतलब ब्रेकडाउन ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड, जब जब हमारी बॉडी को जरूरत होगी तब तब ये टूटेगा, ठीक है। डाइटरी प्रोटीन से इंटेक आ रहा है। दूसरा अमीनो एसिड डेरिवेटिव्स, कुछ अमीनो एसिड्स बन रहे हैं हमारे पास यहाँ पर। और तीसरा क्या हो रहा है, जो मेटाबॉलिज्म के तीन फैक्टर, transamination, deamination और क्या है, decarboxylation, ठीक है। तो वहां से हमको क्या बनेगा, या तो फ्री अमोनिया क्रिएट होगी और यूरिया बन जाएगा, या फिर जब डी एमिनेशन हो गया यानी कि अमीन पार्ट हट गया, जो कार्बन बचा अमोनिया के अमीनो एसिड के अंदर, वो जो कार्बन बचा हुआ कार्बन यानी कि decarboxylation या deamination होने के बाद जो कार्बन बचता है, उससे बाद में वो फैटी एसिड बना सकता है, ग्लूकोज बना सकता है, कीटोन बॉडीज बना सकता है, एटीपी एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है, या कोलेस्ट्रॉल लिपिड में कन्वर्ट हो सकता है। तो बस वही है मेटाबॉलिज्म। क्या कह रहा है, the amino acid undergo certain common reaction. Amino acid कुछ खास रिएक्शन से गुजरता है, जैसे transamination, ठीक है, फॉलोड बाय transamination के बाद deamination, ठीक है, तो और deamination क्यों हो रहा है, for the liberation of ammonia. तो कुछ खास केमिकल रिएक्शंस हैं या मेटाबॉलिज्म है इसका, तो कुछ खास मेटाबॉलिज्म के अंदर क्या रहेगा, कुछ खास केमिकल रिएक्शंस हैं, जैसे कि transamination है, deamination है, जिनसे कि अमीनो एसिड को गुजरना होता है। जब transamination और deamination होता है तो फिर वो किस लिए हो, क्या, आ, क्यों हो रहा होता है, अमोनिया के फॉर्मेशन के लिए। The amino group of the amino acid is utilised for the formation of urea. जो अमीनो ग्रुप होता है, NH2 वाला ग्रुप होता है अमीनो एसिड्स का, ध्यान रखना बार बार अमीनो एसिड्स बोल रहा हूं और गलती से कहीं प्रोटीन बोल देता हूं तो उसको अमीनो एसिड ही समझना है।
अमीनो ग्रुप जो है अमीनो एसिड का वो यूटिलाइज होता है formation of urea which is an excretory end product of protein metabolism. Protein metabolism का जो एंड प्रोडक्ट है जो बॉडी से बाहर निकलता है वो क्या है? यूरिया। द कार्बन स्केलेटन, अब जब ये वाला पार्ट हट गया तो केवल क्या बचा? सी सी सी, कार्बन कार्बन बचा, तो उसको बोला गया कार्बन स्केलेटन, ठीक है ना। Carbon skeleton of amino acid is first converted to keto acid. वो सबसे पहले कीटो एसिड में कन्वर्ट होता है बाय transamination. transamination रिएक्शन के माध्यम से सबसे पहले वो कीटो एसिड में कन्वर्ट होते हैं और फिर उसके बाद क्या होता है, उसका भविष्य तय होता है, फेट। क्या भविष्य तय होता है? या तो वो एनर्जी जनरेट करेगा, ठीक है, या वो ग्लूकोज बनाएगा, ठीक है, या फॉर्मेशन ऑफ फैट और कीटोन बॉडीज, ठीक है, या involve in the production of non essential amino acid, या नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड बनाएगा, या तो फॉर्मेशन ऑफ फैट करेगा, या ग्लूकोज बनाएगा, या एनर्जी जनरेट करेगा, डिपेंड करेगा बॉडी को कैसी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। इसी वाले चार्ट को अगर हम एक और तरीके से देखें, जैसे कि मैंने यहां क्या लिखा है, कार्बन स्केलेटन किसमें कन्वर्ट हो रहा है, कीटो एसिड में। इसी को एक और तरीके से अगर मैं देखें तो ये देखो अमीनो एसिड मेटाबॉलिक पूल, ध्यान से देखना यहां पर deamination हुआ, यहां deamination होने के बाद जो हमारे पास कार्बन स्केलेटन बन जाएगा, बच जाएगा, वो उसका क्या बनेगा सबसे पहले अल्फा कीटो एसिड। ये या तो कीटोन बॉडी बनाएगा, या इसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा और एनर्जी दे देगा, या ग्लूकोज या लिपिड बना देगा, या इसका दूसरा पार्ट जो है अमोनिया, जो फ्री अमोनिया हो जाती है वो यूरिया में चली जाएगी, ठीक है ना। अगर decarboxylation होता है तो CO2 अलग हो जाएगा और जो अमीन ग्रुप है वो आगे जाकर के हमको कुछ हमारे बॉडी के लिए इंपॉर्टेंट कंपाउंड है वो दे देगा। मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन, इसमें हम प्यूरिन से पायरिमिडिन बन जाएगा ये, ठीक है। तो डिपेंड करेगा कि वो किस प्रकार से ब्रेक कर रहा है और हमारी बॉडी को क्या जरूरत है। हौच पौच तो नहीं हो रहा? <laughs> रिलैक्स रिलैक्स, हड़बड़ाओ नहीं, आराम से वीडियो पॉज करके समझने की कोशिश करो अगर कहीं पे हौच पौच हो रहा है तो। अब हम लोग जो अपना मेटाबॉलिज्म का बेसिक कॉन्सेप्ट था एनर्जी क्रिएट करने वाला, उसको समझ लें, चलें आगे। चलो थोड़ा सा बेटा आराम से, ठीक है ना, बहुत ज्यादा हौच पौच नहीं। अगर लग रहा है कि बहुत सारी चीजें हौच पौच हो रही हैं तो पॉज करके समझने की कोशिश करो। पहले हमने अमीनो एसिड पूल को समझा, अब हम मेटाबॉलिज्म पढ़ने जा रहे हैं। तो मेटाबॉलिज्म में अभी तक हमने इंट्रो, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट किया है। क्या पार्ट किया है? इंट्रोडक्शन वाला पार्ट समझ रहे हैं। ये टेबल, इसी चार्ट को हम लोग इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि आखिर प्रोटीन हमको एनर्जी देता कैसे है, प्रोटीन हमको एनर्जी देता कैसे है, तो क्रेब्स साइकिल सबको याद होगी, उम्मीद है। क्रेब्स साइकिल के बाद हमारा <coughs> इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन होता है। तो देखो ये सब alanine, serine, tyrosine, tryptophan, threonine, cytosine, cysteine, aspartate, asparagine, tyrosine, मतलब सारे के सारे जो है अमीनो एसिड यहां पर लिख दिए गए हैं।
हर एक अमीनो एसिड की अपनी खासियत है। ये जो वाले अमीनो एसिड हैं ये कन्वर्ट होते हैं पायरुवेट में, फिर एसिटाइल कोएंजाइम ए में, फिर क्रेब्स साइकिल में। ये वाले एसिटाइल कोएंजाइम ए में डायरेक्ट कन्वर्ट होते हैं और फिर क्रेब्स साइकिल में। ये वाले एसिटाइल को एसिटो एसिटाइल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट होते हैं, फिर एसिटाइल कोएंजाइम ए में, फिर क्रेब्स साइकिल में। अल्टीमेटली क्रेब्स साइकिल में एंटर होना ही है अगर एनर्जी में कन्वर्ट होना है। एस्पार्टेट और एस्पाराजिन वो यहाँ कन्वर्ट हो, इसमें कन्वर्ट हो जाते हैं ऑक्सैलोएसिटेट में। टायरोसिन और फिनाइल एलानिन वो फ्यूमरेट में कन्वर्ट होके क्रेब्स साइकिल में एंटर कर जाते हैं। ये तीनों ग्लूटामेट में बनते हैं, ग्लूटामेट इसमें कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। ये सारे डायरेक्ट सक्सिनिल कोएंजाइम ए में कन्वर्ट हो जाते हैं। तो जितना भी अमीनो एसिड है बेटा वो किसी ना किसी तरीके से क्रेब्स साइकिल में एंटर करेगा जब भी उसको एटीपी प्रोड्यूस करना होगा। क्लियर होगी बात? अब मजा आ रहा होगा ना, वो थोड़ा सा उधर पे अलग टॉपिक तो था अपना, लेकिन थोड़ा अलग चलने लगा था। चलिए, तो ये एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, क्रेब्स साइकिल क्लियर है, तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। आगे आते हैं, क्लियर? हम्म, चलो ठीक है। तो हम लोगों ने एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट को देख लिया, समझ लिया। अब हम बेसिकली अपने जो चार रिएक्शंस थे, आप लोग चाहें तो डायरेक्ट यहां से ही पढ़ सकते थे, लेकिन फिर वो मजा नहीं आता कि transamination कैसे क्या वगैरह वगैरह, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। अब देखते हैं हम लोग अपना क्या transamination क्या है। Transamination डायरेक्ट क्वेश्चन आता है transamination के ऊपर, तो आपको डेफिनेशन लिखनी है। The transfer of ammonia group from one amino acid to a keto acid is known as transamination. ठीक है, अमीनो ग्रुप का from an amino acid to keto acid की तरफ ट्रांसफर होना क्या कहलाता है, transamination. तो आओ देख लें जरा, this is amino acid, this is, ठीक है, ये याद होगा क्या है ये, zwitterion. What is this, zwitterion. याद आ रहा है हमारी बॉडी में क्या रहते हैं, ज्यूटरायन होते हैं। ज्यूटरायन क्या होते हैं पता है ना, न्यूट्रल कंडीशन में अमीनो एसिड इस रूप में रहते हैं, ठीक है। अब ये क्या है, अल्फा कीटो एसिड। जो अमोनिया है वो ट्रांसफर हो जाएगा यहां पर, ये वाला अमोनिया यहां देखो, ये वाला अमोनिया यहां ट्रांसफर हो गया और ये वाला ओ ग्रुप यहां पर आ गया, ठीक है। ये हो गया न्यू अमीनो एसिड। अंतर क्या है देखो, यहां पर ये आर अलग है, ये आर वन है, यानी कि ये आर अलग है, ये आर अलग है। अब मेरे पास एक नया अमीनो एसिड बन गया, नया कीटो एसिड बन गया। तो सिंपल सी कहानी, अमीनो ग्रुप ट्रांसफर हो रहा है कीटो एसिड में, जिससे कि एक हमें नया अमीनो एसिड और कीटो एसिड मिल जाता है बॉडी के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। This process involves the interconversion of pair of amino acid. Interconversion हो जा रहा है, क्या हो जा रहा है, interconversion of pair of amino acid, ठीक है, pair of amino acids and a pair of keto acids, ठीक है। जो पेयर ऑफ अमीनो एसिड्स हैं और जो कीटो एसिड है ये आपस में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये ये बन जाएगा, ये ये बन जाता है, ठीक है।
ओके, जो एंजाइम इसको कैटलाइज कराएगी उसको हम लोग क्या कहेंगे, ट्रांसएमिनेसिस। ट्रांसएमिनेशन रिएक्शन है, आगे क्या लगा दिया, एसिस, जो कि निशानी है किसकी, एंजाइम की। ठीक है, अब यहां पर एक एग्जांपल भी दे दिया है, ये जनरल एग्जांपल था, ये प्रॉपर एग्जांपल है, एलानाइन। ठीक है, और ये क्या है, अल्फा कीटोग्लूट्रेट। अब ये वाला ओ यहां शिफ्ट हो गया, ये इधर शिफ्ट हो गया, तो ये बन गया पायरुवेट। देखो पायरुवेट बन के किसमें एंटर मार देगा, ये क्रेब्स साइकिल में। ठीक है, और ये बन गया ग्लूटामेट, जो कि आगे जाकर के हमको यहां से अमोनिया बाहर निकलेगा और urea cycle में चल, चला जाएगा। ये ध्यान रखेंगे, ग्लूटामेट और पायरुवेट। पायरुवेट अभी अभी हमने देखा था क्रेब्स साइकिल में रहता है, ग्लूटामेट अभी आगे और डिटेल में आएगा। ठीक है, तो ये एक एग्जांपल आप याद रख सकते हैं। ट्रांसएमिनेशन क्यों हो रहा है उसके साइलेंट फीचर। अगर आपके पास 3 नंबर या 5 नंबर में क्वेश्चन आ रहा है ट्रांसएमिनेशन का, तो आपको इसमें देखना होगा डेफिनेशन, एक एग्जांपल दे सको तो बहुत अच्छी बात है, केमिकल ये रिएक्शन वाली नहीं दे पाओ तो कोई बात नहीं। फिर इसके साइलेंट फीचर या इसका सिग्निफिकेंस क्यों जरूरी है हमारे को ट्रांसएमिनेशन, तो क्यों जरूरी है आओ देखें। ऑल ट्रांसएमिनेसेस यानी कि जो एंजाइम्स हैं, ठीक है, require pyridoxal phosphate, this is your MCQ. जितना भी ट्रांसएमिनेस, आ, ट्रांसएमिनेशन रिएक्शन होता है उसमें जो ट्रांसएमिनेसेस एंजाइम्स होते हैं उसको एक केमिकल है पायरिडॉक्सल फॉस्फेट, उसकी जरूरत होती है। ठीक है, a coenzyme derived from vitamin B six. ठीक है, एंजाइम्स वाले केस में हमने कोएंजाइम, प्रोस्थेटिक सारा चीज किया हुआ है, तो उम्मीद है वो बातें आपको याद आ रही होंगी। याद नहीं आ रही है कि कोएंजाइम क्या है, एपोएंजाइम क्या है, प्रोस्थेटिक ग्रुप क्या है, तो प्लीज आप लोग जा करके क्या करें, एंजाइम वाले पार्ट को चेक करें, क्योंकि यहां पर अभी उसको वापस से डिटेल करना पॉसिबल नहीं है, ऑलरेडी लेक्चर ये काफी लंबा होने वाला है। ठीक है, तो जो पायरिडॉक्सल फॉस्फेट है ये कोएंजाइम की तरह एक्ट करता है, जिससे कि मेरा एंजाइम प्रॉपर वर्क करेगा। ठीक है, और जो पायरिडॉक्सल फॉस्फेट है वो विटामिन बी सिक्स से हमको मिलता है। Specific transaminases exist for each pair of amino and keto acid. हर एक पेयर के लिए एक अलग ट्रांसएमिनेसेस यानी कि एक अलग एंजाइम होता है। सेम एंजाइम किसी दो अलग-अलग रिएक्शंस को कैटलाइज नहीं करवाएगा। ठीक है, ओके, अब फिर आगे बोल दिया है कि दो एंजाइम का नाम बता दिया है, यानी एस्पार्टेट ट्रांसएमिनेस और एलानिन ट्रांसएमिनेस, इसका इस्तेमाल सबसे ज्यादा होता है तो कंट्रीब्यूशन इसका बहुत ज्यादा है। There is no free ammonia liberated, यहां पर ट्रांसएमिनेशन में कोई फ्री अमोनिया नहीं निकलती है, केवल और केवल क्या हो रहा है, इधर से इधर ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, only the transfer of amino group occur. Transamination is reversible, reversible है, अगर ये इधर में कन्वर्ट हुआ तो वापस से ये एलानाइन भी बन सकता है। ये वाला पॉइंट आपको देना है, ये वाला पॉइंट आपको देना है, ये पॉइंट देना ही देना है।
ठीक है, transamination is very important for the redistribution of amino group and production of non essential amino acid. ठीक है, जब अमोनिया ग्रुप रीडिस्ट्रीब्यूट होता है, दूसरे के पास जाता है, तब जाकर क्या होता है, हमारे को नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड हमारे बन पाएंगे, जो कि स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है, क्यों हो रहा है ये, जिससे कि अमीनो ग्रुप रीडिस्ट्रीब्यूट हो सके और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड बन सके as per the requirement of the cell. Cell की जैसी भी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से अमोनिया ग्रुप क्या हो, रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाए और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड बन जाए। ठीक है, it involve both catabolism and anabolism of amino acid. जो हमारे पास transamination है इसमें दोनों ही चीजें हो रही हैं, कैटाबॉलिज्म भी हो रहा है यानी कि एक चीज टूट रही है और एक चीज बन रही है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, एक मिनट हम जरा पानी पी लें। Okay, transamination diverts the excess amino acid towards the energy generation. Transamination क्या करेगा, अगर ज्यादा अमीनो एसिड है फालतू तो उसको कहेगा जाओ एनर्जी एटीपी बनाओ जाकर के, जाओ क्रेब्स साइकिल में घुसो जाकर के। ठीक है, वो क्या कहेगा कि जाओ एनर्जी बनाओ जाकर के। The amino acids undergo transamination to finally concentrate nitrogen in glutamate. जो अमीनो एसिड transamination में जाते हैं फाइनली अंत में जाकर के अल्टीमेटली होता क्या है, जो नाइट्रोजन होता है उसको ग्लूटामेट की फॉर्म में कंसंट्रेट करते हैं। तो हम लोग देख सकते हैं कि अल्टीमेटली जो भी रहेगा उसको अल्टीमेटली किसमें बना देगा, ये ग्लूटामेट में, क्योंकि ग्लूटामेट आगे जाकर के यूरिया बनने में हेल्प करता है। देखेंगे उसको बाद में हम लोग, ठीक है ना। Glutamate is the only amino acid, is the only, सिर्फ और सिर्फ ग्लूटामेट ही है वो amino acid that undergo oxidative deamination, जिसका ऑक्सीडेटिव deamination होता है, मतलब कि इसका पढ़ेंगे डिटेल में, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन भी ऐड होता है और अमोनिया भी बाहर निकल जाता है। To a significant extent to liberate free ammonia for urea synthesis, very important. Glutamate तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। transamination में अगर ग्लूटामेट बन रहा है तो अल्टीमेटली क्यों बन रहा है, यूरिया फॉर्मेशन के लिए, ठीक है ना, जिससे कि वो ग्लूटामेट आगे जाकर के फ्री, अ, एन एच थ्री को लिबरेट करेगा, छोड़ निकाल देगा अपने अंदर से, जो कि urea cycle में एंटर करके हमको यूरिया बना के देगी। All amino acid except lysine, threonine और proline and hydroxyproline participate in transamination. सारे के सारे जो अमीनो एसिड्स हैं इनको छोड़ करके transamination में पार्टिसिपेट करते हैं, यानी कि उनके साथ transamination होता है।
Transamination is not restricted to alpha amino groups only. अब देखो यहां पर एक बात बोल दी गई है अल्फा। मैंने पहले बताया था कि हमारे पास जो अमीनो एसिड्स हैं वो कई प्रकार के होते हैं। वो क्या होते हैं? कई प्रकार के होते हैं, अल्फा, गामा, बीटा, डेल्टा, ठीक है ना। तो यहां पे साफ साफ बोला है कि जो ट्रांसएमिनेशन है वो सिर्फ अल्फा ही नहीं, वो डेल्टा अमीनो ग्रुप के साथ भी हो सकता है, ठीक है। ये पॉइंट इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे लिए। Serum transaminases are important for diagnostic and prognostic purposes. जो सीरम में ट्रांसएमिनेसेस होते हैं उसका हम लोग यूज कर लेते हैं किसी खास प्रकार की बीमारी को डायग्नोस करने के लिए या प्रोग्नोस करने के लिए। क्लियर है बातें? तो ये सारा इसका सिग्निफिकेंस है, ट्रांसएमिनेशन जो हमारी बॉडी में हो रहा है, हमारी बॉडी के लिए क्या इंपॉर्टेंस है, और फाइनली हम लोगों ने उससे ये वाला इंपॉर्टेंस ले लिया बीमारियों को जांच पड़ताल करने के लिए। क्लियर? ठीक, तो ट्रांसएमिनेशन क्लियर हो गया। ट्रांसएमिनेशन क्लियर हो गया, या तो एनर्जी बन जाएगी, पहला पॉइंट जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था, या ग्लूटामेट बन के urea cycle में एंटर मारेगा। तो चलो ग्लूटामेट से urea cycle में एंटर करने के लिए इसको क्या चाहिए होगा? deamination. लिखा है ना कॉपी में बगल में, मैंने कहा था स्टार्टिंग में लिख लो उसे पॉज करके। तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा? deamination. ठीक है, देखो ज्यादा हो रहा है, थोड़ी देर वेट कर लो, लेक्चर एक ही बार में खत्म होगा। ठीक है, आओ देखते हैं इसको। deamination, सिंपल सी बात, deamination क्या है? Removal of amino group. Amino group का निकलना, यानी कि सिंपल सी कहानी है जो हम पीछे देख रहे थे ग्लूटामेट में, ये जो अमोनिया ग्रुप है इस ग्रुप को बाहर निकाल देना है अमोनिया का, ठीक है ना, from amino acid as ammonia. तो अमीनो ग्रुप को जो NH2 ग्रुप था हमारे पास, इसको NH3 के रूप में क्या कर देना है? फ्री कर देना है। इसी को deamination कहते हैं। डेफिनेशन होगी हमारे पास ये। ट्रांसएमिनेशन डिस्कस्ड अबव जो हमने ऊपर पढ़ी है, involve only the shuffling of amino group. Transamination में केवल शफलिंग हो रही है, इधर से उधर अमीनो ग्रुप शिफ्ट कर रहा है among the amino acid. On the other hand deamination result in the liberation of ammonia for urea synthesis. Deamination में जो फ्री अमोनिया होती है वो बाहर निकल जाती है, जो कि आगे जाकर के यूरिया सिंथेसिस में यूटिलाइज हो जाती है। साइमल्टेनियसली, साथ के साथ, द कार्बन स्केलेटन, जब अमोनिया निकल गया, ठीक है, उसके बाद वो क्या होगी? फ्री हो गया। बचा हुआ जो कार्बन वाला हिस्सा था अमीनो एसिड का, of amino acid is converted to keto acid. तो बचा हुआ जो कार्बन था वो किसमें बदल जाता है? कीटो एसिड में। बात समझ में आ रही है? यानी कि अगर हम बात करें, जैसे ही ये यहां से निकल जाएगा तो बचा हुआ जो कार्बन चेन होगी, ये वाली, ये बची हुई वाली, ये कीटो एसिड में कन्वर्ट हो जाती है।
ऑल्दो यद्यपि transamination and deamination are separately discuss, देखो हम साफ साफ यहाँ पे ये चीजें हम अलग अलग डिस्कस करिए, हमने पहले उसको पढ़ा फिर इसको पढ़ा, discuss they occur simultaneously, but ये होती साथ साथ में ही है, ठीक है ना। Often involving glutamate as the central molecule, जहां पर ग्लूटामेट एक सेंट्रल मॉलिक्यूल होता है, यानी कि अभी इसमें देखो दिखाता हूं, ये देखो ये ग्लूटामेट है, ठीक है, यानी कि अगर मैं बात करूं मेरे पास देखो एलानिन से क्या बना ग्लूटामेट, और इसके तुरंत बाद अगला स्टेप आ जाएगा, ठीक है, तुरंत बाद अगला स्टेप ग्लूटामेट, और अल्टीमेटली क्या हो जाएगा अल्फा कीटोग्लूटरेट, ये अमोनिया, ये क्या हो गया अमोनिया बाहर हो गया और ये कीटो एसिड ये बन जाएगा। तो ये साथ के साथ ही स्टेप चलता है ये, ठीक है। तो कहां थे हम लोग, ओके, जहां पे ग्लूटामेट हमारे पास क्या सेंट्रल एटम होता है, ये बीच का मॉलिक्यूल हो जाएगा ग्लूटामेट, इधर से ये बना फिर आगे ये बन जाएगा, साथ साथ होता है ये। Okay, for this reason some author use the term trans deamination, इसीलिए कई बार कुछ ऑथर यानी कुछ राइटर्स या कुछ बुक्स में ट्रांस deamination वर्ड लिखा होता है। हम लोग ट्रांस एमिनेशन deamination अलग अलग पढ़ रहे हैं, कुछ बुक्स में ट्रांस deamination वर्ड एक साथ मिलेगा while describing the reaction of transamination and deamination. जब ट्रांस एमिनेशन और deamination को एक साथ डिस्क्राइब होता है, यानी कि ध्यान रखेंगे अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा write a short note on trans deamination, तो यहां पर आपको ट्रांसएमिनेशन और deamination दोनों को सेपरेटली एक्सप्लेन करना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? चलिए ठीक है, जहां पर आपको ग्लूटामेट को शो करना पड़ेगा। देखो बेटा biochemistry है हमारे पास, यहां पर रिएक्शंस जो एक्चुअली केमिकल रिएक्शन जितनी याद कर पाओ उतना अच्छा, क्योंकि biochemistry में केमिस्ट्री है तो यानी कि वहां रिएक्शंस लिखना अच्छा माना जाता है। अच्छा क्या माना जाता है, लिखना चाहिए, और नहीं लिख पा रहे तो कोई बात नहीं, एटलीस्ट नाम लिख के जरूर शो करें। नाम लिख के कैसे मतलब, जैसे कि आपने ये लिख दिया एलानिन अल्फा कीटोग्लूटरेट, ये नाम लिखा, फिर पायरुवेट और ग्लूटामेट, फिर ग्लूटामेट के आगे ये वाली कहानी लिख दी, ठीक है, आगे इसको जोड़ दिया, ये रिएक्शन दिखा दिया अल्फा इम्यूनोग्लूटारेट और फिर अल्फा कीटोग्लूटरेट। तो एटलीस्ट अगर ये रिएक्शन नहीं दिखा पा रहे हैं तो एटलीस्ट नाम लिख करके एग्जाम्पल पक्का याद करें, अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक है। चलो, deamination may be either oxidative और नॉन ऑक्सीडेटिव। जो deamination रिएक्शन है वो ऑक्सीडेटिव हो सकती है, यानी कि ऑक्सीजन ऐड होकर की भी हो सकती है और बिना ऑक्सीजन ऐड होकर भी हो सकती है। आओ समझते हैं इसको। सबसे पहले हमारे पास क्या, ऑक्सीडेटिव deamination. तो देखो जरा ऑक्सीडेटिव deamination में क्या है, सिंपल सा कहानी समझाओ। ऑक्सीडेटिव का मतलब क्या होता है, ऑक्सीजन का ऐड हो जाना। तो देखो मेरे पास क्या है, कीटोग्लूटरेट है, इस पूरे में देखो जरा, ये वाला और ये वाला, गौर से देखो जरा, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच और छह, एक कार्बन एक्स्ट्रा ऐड हो गया है। यानी देखो ये कार्बन कितने, दो और दो कितने ऑक्सीजन है, चार, दो दो चार और एक और ऐड हो गया पांच, एक और ऑक्सीजन ऐड हो गया ना, इसीलिए ऑक्सीडेटिव, इसीलिए इसको क्या कहा गया है, ऑक्सीडेटिव, ठीक है ना। आ जाओ, oxidative deamination is the liberation of free ammonia. क्या होता है ये ऑक्सीडेटिव deamination में? फ्री अमोनिया लिबरेट हो जाती है, बाहर निकल जाती है फ्रॉम द अमीनो ग्रुप, ठीक है, group of amino acid coupled with oxidation, और साथ साथ में उसका ऑक्सीडेशन भी हो जाता है। सिंपल सी कहानी यही बोल रहा है, इसको आप अपनी भाषा में लिख सकते हैं कि ऑक्सीडेटिव deamination में अमोनिया ग्रुप फ्री हो जाता है, रिलीज हो जाता है और साथ साथ में उसका ऑक्सीडेशन भी हो जाता है। क्लियर है? This takes place mostly in liver and kidney. This is your MCQ कि बताओ भैया deamination कहां हो रहा है, ऑक्सीडेटिव deamination या deamination कहां हो रहा है, लिवर एंड किडनी में। The purpose of oxidative deamination is the is to provide ammonia for urea synthesis. क्या पर्पस है deamination का? फ्री अमोनिया प्रोवाइड करवाना, जिससे कि वो urea cycle में जाकर के यूरिया बना सके, ठीक है ना। एंड अल्फा कीटो एसिड, और जो साथ बाद में साथ साथ में हमको अल्फा कीटो एसिड जो ये मिल गए हैं, ये एसिड एसिड है ना, एच एच लगा दें तो एसिड हो गया। ये जो अल्फा, ध्यान दें, this is what, this is ketone, this is ketone, ketone याद आ रहा है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का, this is acid, carboxylic acid. तो अल्फा, ठीक है, ये अल्फा पे क्या लगा हुआ है, कीटो ग्रुप लगा हुआ है ना, ये अल्फा हो गया, ये बीटा गामा डेल्टा है ना, अल्फा, अल्फा कीटो और एसिड हो गया ये, इसलिए इसका नाम पड़ गया अल्फा कीटो एसिड। चलिए, तो साथ साथ में क्या मिल जाता है हमको, अमोनिया, अमोनियम, जो सबसे पहले अमोनियम के फॉर्म में अलग होता है, आगे जाके अमोनिया बनेगा, वो बात की बात है। तो हमको अमोनिया अलग हो गया, हम सीधा अमोनिया बोल दे रहे हैं, अमोनिया अलग हो जाएगा और हमको अल्फा कीटो एसिड मिल जाएगा, ठीक है, जो कि अल्फा कीटो एसिड हमने देखा था पीछे कई सारे रिएक्शंस में आगे जा सकता है, जैसी बॉडी की नीड होगी। रोल ऑफ ग्लूटामेट डीहाइड्रोजनेस, ये एंजाइम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है तो हमको इसको देखना पड़ेगा। Glutamate dehydrogenase in the process of transamination, transamination not deamination, transamination, the amino group of most amino acids are transferred to alpha ketoglutarate to produce glutamate. Transamination में क्या होता है, बहुत सारा अमीनो एसिड का जो अमीनो ग्रुप होता है अल्फा कीटोग्लूटरेट के पास ट्रांसफर कर दिया जाता है, जिससे कि क्या बन जाए, ग्लूटामेट बन जाए। दस glutamate serve as a collection centre for amino group, ये आपका एमसीक्यू बनेगा। तो ग्लूटामेट क्या बन गया हमारे पास, अमीनो ग्रुप का कलेक्शन सेंटर। अलाओ अलाओ हमें दे दो अमीनो ग्रुप, सब लोग लाके हमें दे दो। तो जितने भी हमारे पास ये होते हैं अल्फा कीटोग्लूटरेट होते हैं, वो ग्लूटामेट बन जाते हैं, अमीनो ग्रुप आ गया। अब in the बायोलॉजिकल सिस्टम, हमारा जो बायोलॉजिकल सिस्टम है, ग्लूटामेट रैपिडली अंडरगोज, जो ग्लूटामेट के अंदर खासियत है, तुरंत क्या होता है, ऑक्सीडेटिव deamination करता है ये, या उस प्रोसेस में गुजरता है, catalysed by glutamate dehydrogenase to liberate ammonia. तो ग्लूटामेट डिहाइड्रोजनेज जो है उसकी मौजूदगी में ग्लूटामेट तुरंत लिबरेट कर देता है किसको, अमोनिया को। ठीक है, तो ये एंजाइम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखेंगे। GDH, GDH. Conversion of glutamate to alpha ketoglutarate occur through the formation of an intermediate alpha aminoglutarate. ठीक है ना, अल्फा इमिनोग्लूटरेट की मौजूदगी में ये बीच का मीडियम होता है, याद रखें, अच्छी बात है, अदरवाइज ना रखें तो भी सही है। सीधा सीधा आप ग्लूटामेट से ये वाली रिएक्शन दिखा सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमको क्या हो गया, ग्लूटामेट से alpha imino imino imine group आ गया, डबल बॉन्ड लगा ना इसलिए इमीन हो गया, और फिर हमारे पास अल्फा कीटोग्लूटरेट हो जाता है। ठीक है, तो ये कुछ बातें थी deamination रिएक्शन की, खास खास बातें। अब क्या बोल रहा है, glutamate dehydrogenase catalysed reaction is important as it is reversibly link up glutamate metabolism with TCA cycle through a alpha ketoglutarate. अगर आपको टीसीए साइकिल याद हो तो ये अल्फा कीटोग्लूटरेट हमारा किससे लिंक जुड़ा हुआ है, कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल जुड़ा हुआ है, इसीलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। GDH is involve in both catabolic और एनाबॉलिक रिएक्शन। जो जीडीएच एंजाइम है ये कैटाबॉलिक और एनाबॉलिक दोनों रिएक्शंस करवाता है। तो ये एंजाइम की आ, मौजूदगी कह लो या इस एंजाइम का नाम कह लो कि ग्लूटामेट जब deamination करता है या सॉरी ग्लूटामेट का जब deamination होता है तो कौन सा एंजाइम वर्क करता है। क्लियर है बातें? तो ऑक्सीडेटिव deamination में किसका हो रहा है, ग्लूटामेट का हो रहा है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। क्यों ऑक्सीडेटिव कहा गया है, क्योंकि यहां पे साथ साथ में ऑक्सीजन भी ऐड हो रहा है। नेक्स्ट हमारे पास आता है नॉन ऑक्सीडेटिव, ये वेरी सिंपल, ठीक है, इसमें कुछ नहीं है, इसमें अमोनिया बाहर आ जाएगा और किसी प्रकार का ऑक्सीजन का एडअप नहीं होता है। Some of the amino acid can be deaminated to liberate ammonia without undergoing oxidation, उनका ऑक्सीडेशन नहीं होता है, जैसे कि सेराइन, थीरोनाइन, होमोसेराइन, ये डिहाइड्रेटेज एंजाइम की मौजूदगी में अमोनिया फ्री कर देते हैं और रेस्पेक्टिव अल्फा कीटो एसिड में बदल जाते हैं। ठीक है, इनके यहां पर नॉन ऑक्सीडेटिव, बिना ऑक्सीजन का ऐड हुए। ठीक है, जैसे कि यहां पर देखो एक एग्जांपल है सेराइन का, ठीक है, वो भी आप लोगों को दिखा दें। तो काउंट कर लो यहाँ पर कितने हैं, दो ऑक्सीजन है और ये तीसरा ऑक्सीजन है। लास्ट में जाके देखो कितना है, दो और तीन। शेप बदल गया इसका, अल्फा कीटो हो गया, वो शेप बदल गया। ऐसे मत सोचना कि यहाँ पर कहीं पे ऑक्सीजन नहीं था, यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऑक्सीजन आ गया। टोटल ऑक्सीजन काउंट करो, टोटल ऑक्सीजन देखोगे अगर तो यहाँ पे भी एक दो और तीन है, यहाँ पे भी एक दो और तीन है। तो कोई भी एक्स्ट्रा ऑक्सीजन ऐड हुए बिना ही क्या हो गया हमारे पास, मेरा अमोनिया बाहर आ गया। ठीक है, फिर इसी प्रकार जैसे ये रिएक्शन है वैसे यहां पर ये रिएक्शन दे दी गई है, दो तीन आप याद कर लेंगे। सिस्टीन, ठीक है, पायरुवेट, पायरुवेट, अल्फा कीटोग्लूटारेट, ठीक है, यूरोकैनेट, ये अलग अलग उसमें बदल जाते हैं, तो कोई भी दो तीन रिएक्शन आप लोग याद कर लेंगे इसमें।
क्लियर है? एंजाइम के साथ याद करेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा। अब देखो ध्यान दें, transamination हुआ, कॉपी देखें जो स्टार्टिंग में लिखवाया था, deamination हो गया है, ठीक है, deamination होकर के क्या निकल आया है, अमोनिया निकल आया है, ठीक है। एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट हमने पढ़ लिया था, वो सारे कहाँ के एनर्जी में एंट्री कर रहे थे, ठीक है। अब हम लोग उसको एक्सरे मतलब जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। transamination, deamination, deamination में क्या निकला है मेरे पास, अमोनिया निकला हुआ है। क्या निकला हुआ है, अमोनिया। तो इसीलिए अब हमारी अगली हेडिंग क्या आ जाती है, मेटाबॉलिज्म ऑफ अमोनिया, ठीक है। इसी के अंदर हमारे पास urea cycle आएगी। इसके अंदर बात समझ में आ रही है? तो urea cycle को हम इस हेडिंग में पढ़ेंगे और किस प्रकार तीनों चीजें लिंकअप है वो बेटा इसीलिए स्टार्टिंग में थीम करवाई है, जिससे कि आप जैसे अभी क्या ये टॉपिक खत्म हुआ फिर यहाँ मेटाबॉलिज्म ऑफ अमोनिया आ जाएगा। आपको अगर वो चीज नहीं बताऊंगा तो आप लोग लिंकअप नहीं कर पाओगे। हमारा क्या रिलीज हो गया यहाँ पर, अमोनिया फ्री हो गया है। अब हम इसका मेटाबॉलिज्म समझेंगे। अब क्लियर है? उम्मीद अगर ये लिंकअप कर पा रहे होगे तो टॉपिक अच्छे से आपके दिमाग में सेट हो रहा होगा। चलिए, Ammonia is constantly being liberated. Ammonia लगातार पैदा होता जा रहा है हमारी बॉडी में, क्योंकि लगातार हमारे पास केमिकल रिएक्शन होती जा रही है, तो लगातार अमोनिया क्रिएट होता जा रहा है in the metabolism of amino acid, ठीक है, एंड द नाइट्रोजनस कंपाउंड, ठीक है। अमोनिया रिलीज हो रहा है तो बहुत सारा नाइट्रोजन कंपाउंड भी बन रहा है हमारे पास। एट द फिजियोलॉजिकल पीएच, जो हमारा फिजियोलॉजिकल पीएच होता है सेवन पॉइंट सेवन से लेकर के seven point four, ammonia exist, exist as ammonium ion. जो अमोनिया है वो अमोनियम आयन के फॉर्म में रहता है हमारे बॉडी का जो पीएच है, हमारे ब्लड का जो पीएच होता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये अमोनियम आयन से अमोनिया कैसे बन रहा है। Formation of ammonia. The production of ammonia occur from the amino acids, transamination and deamination, ठीक है, ये दो कहानी पीछे की हो गई। फिर से the production of ammonia occur from the amino acids, biogenic amines कहां कहां से होता है, अमीनो एसिड से बन सकता है। बायोजेनिक अमीन्स जो हमारी बॉडी में अमीन्स है वो अमोनिया को क्रिएट कर सकते हैं। अमीनो ग्रुप्स ऑफ प्यूरिन्स, जो प्यूरिन्स पायरिमाइडिन्स होती हैं, ठीक है, जिससे डीएनए वगैरह बनता है, वहां से हमको मिल, बॉडी में क्रिएट हो सकता है ammonia. And by the action of intestinal bacteria urease on urea, urea के ऊपर एक बैक्टीरिया वर्क करता है यूरेज नाम का, जिससे कि अमोनिया पैदा हो सकता है हमारी बॉडी में। तो ये सारे तरीके हैं कहां कहां से, मतलब ये तो एक नॉर्मल तरीका हो गया कि अमीनो एसिड से अमोनिया बन रहा है। उसके अलावा क्या केवल अमीनो एसिड से अमोनिया बनता है? नहीं, हमारी बॉडी में ये अमोनिया बहुत तरीके से बन रहा है। यही वजह है कि एक अलग से सिस्टम क्रिएट किया हुआ है हमारी बॉडी ने कि इस एक्स्ट्रा अमोनिया को बॉडी से बाहर निकालना है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, ये बहुत सारा अमोनिया बन गया। अब क्या कह रहा है, the transport of ammonia between various tissues and the liver. Transport होना है, अलग अलग टिश्यूज के पास जाना है, इसका काम भी है, ऐसा नहीं कि वेस्ट ही है, बहुत सारा काम भी होता है इसका, देखेंगे अभी। तो जब ये यहाँ जहां जहां पैदा हो गया वहां से उसको अलग अलग टिश्यू या लिवर में जाना है। ये मोस्टली ग्लूटामाइन और एलानाइन के रूप में, यानी कि उनसे जुड़ के, उनसे जुड़ जाता है और फिर डिफरेंट टिश्यूज और लिवर के पास पहुंच जाता है, not as a free ammonia. ये फ्री अमोनिया के रूप में कभी नहीं जाएगा, जहां जहां अमोनिया बन जाएगा वो तुरंत रिएक्शन होगी और ग्लूटामाइन और एलानाइन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और पहुंचेगा फिर। Alanine is important for ammonia transport from muscles to liver by glucose alanine cycle, ठीक है ना। तो एलानाइन इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि वो ट्रांसपोर्ट करता है मसल्स टू लिवर, तो उसके लिए हमारे पास ग्लूकोज एलानिन साइकिल होती है, जो अभी हमारे सिलेबस में नहीं, तो उसको नहीं देखेंगे अभी हम। Glutamine is store house of ammonia. हम कह सकते हैं कि जो ग्लूटामाइन है उसके अंदर जितना भी बॉडी के अंदर ग्लूटामाइन है उसने अमोनिया को अपने अंदर पकड़ा हुआ है, तो वो स्टोर हाउस है एक तरह का अमोनिया का, नॉट प्रोटीन, कंफ्यूज मत करना, अमोनिया का स्टोर हाउस है। Glutamine serve as a storage and transport form of ammonia. Ammonia का जो स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट फॉर्म है वो बेसिकली क्या है, ग्लूटामाइन है। Its synthesis mostly occur in liver, brain and muscles. Mark करेंगे कहां कहां पे इसकी सिंथेसिस हो रही है। तो ग्लूटामाइन आ गया, this is not glutamate, this is glutamine. Glutamine synthesis is responsible for the synthesis of glutamine from glutamate and ammonia. ठीक है, जो ग्लूटामाइन सिंथेस है और नॉट सिंथेसिस, जो ग्लूटामाइन सिंथेस एंजाइम है, ठीक है, जो कि एक माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम होता है, ग्लूटामाइन सिंथेस एक माइटोकॉन्ड्रियल एंजाइम है, ये रिस्पॉन्सिबल होता है for the synthesis of glutamine from glutamate and ammonia. याद रखें ग्लूटामेट ऊपर हमने पढ़ा था, तो ग्लूटामेट और अमोनिया से मिल करके क्या बनता है, ग्लूटामाइन सिंथेस बनता है। दिस रिएक्शन इज यूनिडायरेक्शनल, ये रिएक्शन यूनिडायरेक्शनल होती है। यूनिडायरेक्शनल मतलब एक ही डायरेक्शन में चलेगी, वापस रिवर्स नहीं होगी। एक बार बन गया तो बन गया, फिर वापस से ग्लूटामेट और अमोनिया नहीं बनेगा। इन दोनों से मिलकर एक बार ग्लूटामाइन बना तो बना, उसके बाद वापस से ये नहीं टूटेगा, ठीक है ना। And requires ATP and Mg two plus ion, magnesium ion और एटीपी की जरूरत पड़ती है। तो कहानी समझ में आ रही है, अमोनिया जो फ्री होके आ गया है वो क्या कर रहा है, अल्टीमेटली ग्लूटामेट के साथ कंबाइंड हो रहा है, ठीक है, ग्लूटामाइन सिंथेसिस के साथ उसकी मौजूदगी में, ठीक है, और क्या बन जा रहा है, ग्लूटामाइन बन जा रहा है। Glutamine can be deaminated by hydrolysis to release ammonia, ठीक है, ग्लूटामाइन कैन बी डी, इसको भी हम डीएमिनेट कर सकते हैं by hydrolysis to release ammonia by gluta, glutaminase and enzyme mostly found in kidney and intestinal cell. फिर फर्दर इसको जाकर के हम डीएमिनेट कर सकते हैं, इसके अंदर से भी अमोनिया को खींच के बाहर कर सकते हैं। तो कहानी समझ में आ रही है, फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया का सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, किस प्रकार अमोनिया फॉर्म होता है और किस प्रकार वो ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, ठीक है।
अब देखो जरा, ये ग्लूटामेट था मेरे पास, ग्लूटामेट में क्या जुड़ेगा, अमोनियम आयन ये आकर ऐड हुआ ग्लूटामाइन सिंथेस की मौजूदगी में, और ये मेरे पास क्या जुड़ गया, अमोनिया जुड़ गया आकर के। फिर वापस से जब मेरे को फ्री अमोनिया चाहिए होती है तो ये वापस से रिवर्स हो जाएगा, ठीक है, ग्लूटामेट बन जाता है ये ग्लूटामिनेज, बात समझ में आई, और मेरे को अमोनियम आयन वापस से मिल जाएगा ये। क्लियर है? ध्यान रखें, कुछ बच्चे कहेंगे सर अभी तो आप कह रहे थे रिएक्शन, ये रिएक्शन ऐसे वापस नहीं जाएगी इस एंजाइम की मौजूदगी में, ये अलग तरीके से घूम के आएगी, ये वापस इस तरह से नहीं जा रही है, ये अलग तरीके से घूम के आ रही है। देखो यहां पर एटीपी खर्च हो रहा है और एडीपी निकल रहा है, प्लस मैग्नीशियम आयन खर्च हो रहा है, लेकिन जब वापस से टूटना है तो एच टू ओ की मौजूदगी में सिंपली अमोनियम आयन बाहर आ जा रहा है। क्लियर है? ग्लूटामेट से ग्लूटामाइन, क्लियर है? तो अल्टीमेटली हमारे पास क्या बन रहा है, अमोनिया बनके तैयार हो रहा है, अमोनिया का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। और किस प्रकार ट्रांसपोर्ट हो रहा है वो भी हमने देख लिया कि ग्लूटामेट ग्लूटामाइन में कन्वर्ट हो जाता है और फिर ग्लूटामाइन को जहां जरूरत है वहां लेकर के पहुंच जाता है और फिर अमोनिया को बाहर निकाल देगा। क्लियर? अब जो अमोनिया हमारी बॉडी में बन रही है वो काम क्या कर रही है? तो ammonia is not just a waste, ये केवल एक वेस्ट नहीं है, ठीक है ना, ये केवल एक वेस्ट नहीं है, ठीक है। Ammonia is not just a waste product of nitrogen metabolism, nitrogen metabolism का ये वेस्ट नहीं है, ठीक है। इट इज इन्वॉल्व, ठीक है, for the synthesis of many compound in the body, ये बॉडी में कई प्रकार के कंपाउंड के सिंथेसिस में हेल्प करता है, ठीक है, डायरेक्टली और वाया ग्लूटामाइन, या तो डायरेक्ट जाकर के इन्वॉल्व हो जाएगा या ग्लूटामाइन में कन्वर्ट होकर के दूसरे कंपाउंड्स के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। These includes non essential amino acids, क्या क्या कंपाउंड्स बनाता है ये? Non essential amino acids, purines, pyrimidines, amino sugars, asparagine etcetera, ठीक है ना। फिर कह रहा है ammonium ions are very important to maintain acid base balance of the body. तो अल्टीमेटली कहानी फिर ये आती है कि हमारी बॉडी में अगर अमोनिया वेस्ट है तो बन क्यों रहा है? तो अमोनिया जो बन रहा है वो कुछ काम करने के लिए बन रहा है, जो एक्स्ट्रा होता है उसको यूरिन यूरिया बना करके, मतलब यूरिया की फॉर्म में यूरिन से बाहर हो जाता है। बात समझ में आ रही है? फिर से दिमाग पे पॉज करके जोर डाल सकते हैं, क्या हुआ था deamination के बाद हमारा अमोनिया बन गया था। अमोनिया किस किस तरीके से बनता है हमने वो भी देखा, किस किस रूप में ट्रांसपोर्ट होता है वो भी देखा, ठीक है। अब बात यह आती है कि अमोनिया का काम क्या हमारी बॉडी में, वो भी देखा हमने, ठीक है। अब अमोनिया को डिस्पोज करना है, डिस्पोज मतलब बॉडी से बाहर निकालना है, ठीक है। तो ये अमोनिया के मेटाबॉलिज्म के अंदर ही सारे पॉइंट बन रहे हैं, फंक्शन क्या है, ठीक है, डिस्पोजल क्या है, स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन था। तो डिस्पोजल मतलब बॉडी से बाहर निकालना है। तो आओ देखें क्या कह रहा है ये, the mammals including man, mammals है ना, स्तनधारी जीव जो होते हैं, इंसानों को मिला करके वो कन्वर्ट करते हैं अमोनिया को यूरिया में, इस प्रकार डिस्पोज करते हैं। Urea is a non toxic, urea non toxic है। अमोनिया अगर ज्यादा मात्रा में हमारी बॉडी में हो जाएगा ना तो फिर वो कई प्रकार का डैमेज करता है, ब्रेन भी डैमेज कर देता है। लेकिन यूरिया एक ता-, अ, मात्रा में ज्यादा हो जाएगी तो उतना हार्मफुल नहीं होता है। बहुत ज्यादा तो हार्मफुल है, लेकिन जितने लेवल पे अगर सेम सेम लेवल बढ़ा हुआ अमोनिया का और यूरिया का होगा तो अमोनिया ज्यादा हार्मफुल है, यूरिया उतना हार्मफुल नहीं होता है। Urea is non toxic and soluble compound, hence easily excreted. ये नॉन टॉक्सिक है, सॉल्युबल होता है, इजीली बॉडी से बाहर निकल जाता है। इसीलिए हमारी बॉडी ने एक तरीका इजाद कर लिया है अमोनिया को यूरिया में कन्वर्ट करने का। मैमल्स कॉल्ड यूरियोटेलिक, जो मैमल्स होते हैं वो यूरिया, अमोनिया को यूरिया की फॉर्म में या फिर कह लो कि नाइट्रोजन वेस्ट को यूरिया के फॉर्म में बाहर निकालते हैं, तो उनको हम लोग यूरियोटेलिक कहते हैं। क्या कहते हैं? यूरियोटेलिक। जो पानी वाले होते हैं, जो अमोनिया, जैसे कि वाटर एनिमल्स, वो अमोनिया को अमोनिया की फॉर्म में बाहर निकाल देते हैं क्योंकि वो दिन भर पानी में रहते हैं, बहुत ज्यादा पानी का इस्तेमाल करते हैं, तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं? अमोनोटेलिक। याद आ रहा होगा, क्लास इलेवेंथ में पढ़ा होगा। और जो यूरिक एसिड, जैसे कि बर्ड्स वगैरह हैं या लिजार्ड्स वगैरह हैं, वो यूरिक एसिड के फॉर्म में निकालते हैं, तो उसको हम लोग यूरिकोटेलिक कहते हैं, है ना। खैर हमारे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, ureotelic. Even a marginal elevation in blood ammonia, marginal हल्का सा भी अगर अमोनिया हमारे खून में बढ़ जाएगा, ठीक है, is harmful to the brain, brain के लिए खतरनाक है। Ammonia when it accumulate in the body, ammonia जब हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट होता है, ये लाइन कट के यहां आ गई है, result in the slurring of speech, हमारी जबान लड़खड़ाने लगती है, मतलब जबान जैसे मैं पढ़ूंगा ना ऐसे स्लरिंग ऑफ स्पीच एंड ब्लरी, मेरी जबान लड़खड़ाएगी, ठीक है। अगर अमोनिया बढ़ जाएगा तो सही से बोल नहीं पाऊंगा। एंड ब्लरिंग ऑफ विजन, धुंधला दिखाई देगा। एंड कॉजेस ट्रीमर्स, हाथ पैर फड़फड़ाएंगे या झटके या दौरे टाइप के पड़ेंगे, ठीक है ना। ये आप ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। अमोनिया के बढ़ने से क्या-क्या बीमारियां होती हैं। It may lead to coma, ultimately हम कॉमा में जा सकते हैं। And finally death if not corrected, मौत भी हो सकती है अगर हमने सही टाइम रहते उसे सही नहीं कराया, ठीक है। आगे आते हैं, बात समझ में आई। तो इसीलिए अमोनिया किस रूप में डिस्पोज होती है? यूरिया के रूप में होती है। क्यों करना जरूरी है? खतरनाक है बॉडी के लिए। अब trapping and elimination of ammonia, किस तरह से अमोनिया बॉडी, अमोनिया ट्रैप की जाती है, पकड़ ली जाती है बॉडी में और बाहर निकाल दी जाएगी। तो when the plasma level of ammonia is highly elevated, जब प्लाज्मा में अमोनिया का लेवल बढ़ जाता है, intravenous administration of sodium benzoate, ये मतलब ट्रीटमेंट की बात हो रही है। तो हम लोग क्या करते हैं, आईवी इंजेक्शन के रूप में सोडियम बेंजोएट को इंजेक्ट करते हैं। एंड फिनाइल, फिना, फिनाइल, Phenyl acetate, phenyl lactate is done, ठीक है ना, इन दोनों को मिलाकर डाल देते हैं। This compound can respectively condense with glycine and glutamate. Sodium benzoate glycine के साथ और फिनाइल लैक्टेट ग्लूटामेट के साथ क्या होते हैं, कंडेंस हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं to form water soluble product. एक वाटर सॉल्युबल प्रोडक्ट बना लेते हैं that can be easily excreted, जो कि आसानी से बॉडी से बाहर निकल सकता है। By this way ammonia can be trapped and removed from the body, और इस प्रकार अमोनिया को पकड़ा जाता है और बॉडी से बाहर निकाला जाता है। क्लियर हो गया? ठीक है, तो ये ट्रीटमेंट का तरीका है, नहीं भी पढ़ेंगे तो भी चलेगा। तो डिस्पोजल ऑफ अमोनिया हो गया। अब अल्टीमेटली डिस्पोज कैसे करते हैं हम, यूरिया में कन्वर्ट करके। तो आओ देखें अब urea cycle, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट। urea cycle बहुत पूछी जाती है, ठीक है ना, डायरेक्ट पूछी जाती है। तो अब देखो urea cycle कहां से चलती आ रही है, अमोनिया बना है, transamination, deamination, और डी अमोनिया बन गया है, अमोनिया यूरिया में कन्वर्ट होना है, ठीक है ना। अब वो कैसे कन्वर्ट होगा, कैसे ट्रांसपोर्ट होकर लाया गया है, ट्रांसपोर्ट का क्यों जरूरत पड़ी बताता हूं। Urea is the end product of protein metabolism. Protein metabolism का आखिरी प्रोडक्ट होता है यूरिया, और अल्टीमेटली फिर उसे बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है, ठीक है। या फिर amino acid metabolism का एंड प्रोडक्ट यूरिया होता है। The nitrogen of amino acid converted to ammonia, जो नाइट्रोजन होता है वो अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। जो अमीनो एसिड का नाइट्रोजन, अमीनो एसिड क्लियर है ना, yes, nitrogen of amino acid converted to ammonia, ठीक है, एज डिस्क्राइब्ड अबव, जैसा कि ऊपर हमने पढ़ा किस प्रकार ये अमोनिया में कन्वर्ट हुआ, deamination और फिर फ्री अमोनिया बाहर हो गई। Okay, is toxic to the body, जो अमोनिया है वो टॉक्सिक होती है, it is converted to urea and detoxified, फिर इसको यूरिया में कन्वर्ट कर दिया जाता है और डिटॉक्सिफाई हो जाती है हमारी body. As such urea account for 80 to 90% of nitrogen containing substance excreted in the urine. Urea के रूप में लगभग जो नाइट्रोजन कंटेनिंग वेस्ट होता है वो लगभग यूरिया बन जाता है 80 से 90% और बॉडी से बाहर हो जाता है। Urea is synthesised in liver, urea liver में सिंथेसाइज होती है, यानी कि आप ये समझ लो जहां कहीं पे भी हमारी बॉडी में अमोनिया बन रही होगी वो ग्लूटामी, ग्लूटामाइन के रूप में ग्लूटामाइन में कन्वर्ट होकर के कहां पहुंचाई जाएगी, लीवर में पहुंचाई जाएगी। इसीलिए ऊपर जो हमने पढ़ा था ट्रांसपोर्टेशन ऑफ अमोनिया, वो जरूरी था। बॉडी में अमोनिया हर जगह बन रहा है ना, उसको ट्रांसपोर्ट करके कहां लेके आना है, लीवर में लेके आना है। इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू है। एंड ट्रांसपोर्टेड टू किडनी, और फिर उसको हम लोग लीवर में जब बन जाता है यूरिया, फिर उसको किडनी में ट्रांसपोर्ट कर दिया जाता है फॉर एक्सक्रीशन इन यूरिन, जिस जहां से वो यूरिन से बाहर निकल जाता है।
ठीक है, ये पॉइंट urea cycle is, ये यहां होना चाहिए था, urea cycle is the first metabolic cycle, urea cycle पहली मेटाबॉलिक साइकिल थी डैट वाज इल्यूसिडेटेड, जो कि एक्सप्लेन की गई थी by Hans Krebs and Kurt Henseleit. ठीक है, 1932 में, hence it is known as Krebs Henseleit cycle. इस urea cycle को हम लोग क्रैब हैंसलिट साइकिल भी कहते हैं। ये इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान रखेंगे। क्रैब हैंसलिट साइकिल, ये क्रैब साइकिल नहीं है, ठीक है ना, क्रैब साइकिल अलग है और Krebs Henseleit cycle is your urea cycle. Okay, clear? Okay, आगे आते हैं। द इंडिविजुअल रिएक्शन, ये थोड़ा सा सेटिंग में हो गया ऊपर नीचे। The individual reactions however were described in more detail later on the, okay, इसकी हमें जरूरत नहीं है, ये वाला पॉइंट हटा दो, इसको टाइप ही हो गया डायरेक्ट। ठीक है, ठीक है, तो उस पॉइंट की हमें जरूरत नहीं है जो बता रहा है कि जो उसका डिटेल साइकिल है वो एक्चुअली बाद में उसको एक्सप्लेन करने के लिए बात बोली जा रही है, वो हमको यहाँ पर लेना नहीं है, और गलती से टाइप हो गया यहाँ पर। आगे आते हैं। Urea has two amino group, urea के दो अमीनो ग्रुप्स हैं, one derived from ammonia and the other from aspartate. जो यूरिया होता है हमारे पास, ये देख सकते हो, ये यूरिया, यूरिया का स्ट्रक्चर याद रखेंगे आप लोग, ठीक है, कैसे याद रखेंगे, ये हो गया, ये बना लेंगे कार्बन और दोनों तरफ NH2 और NH2 जोड़ देंगे, खत्म कहानी, यूरिया हो गया मेरे पास। ठीक है, तो, अ, यूरिया हैज टू अमीनो ग्रुप, एक और दो, दो अमीनो ग्रुप है, वन डेराइव्ड फ्रॉम अमोनिया, एक तो डायरेक्ट अमोनिया से आता है, ठीक है, and the other from aspartate, दूसरा कहां से आता है, एस्पार्टेट से आता है। एस्पार्टेट से कैसे आता है अभी हम देखेंगे। Carbon atom is supplied by CO2, जो कार्बन होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड से आता है, ये वाला CO2, ये जो कार्बन है ये कार्बन डाइऑक्साइड से आया है, ठीक है। Urea synthesis is a 5 step cyclic process, ये 5 स्टेप की साइकिल है विद 5 डिस्टिंक्ट एंजाइम, और 5 अलग अलग एंजाइम इस्तेमाल होते हैं हर एक स्टेप में। The first two enzymes are present in mitochondria, पहले दो एंजाइम माइटोकॉन्ड्रिया में पाए जाते हैं, while the rest are localized in cytocells, बाकी के साइटोसोल यानी कि सेल के साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। ये सारे पॉइंट बेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहां से बहुत सारे एमसीक्यू बनेंगे आपके, ठीक है। अब सिंपल सी कहानी मैं आप लोगों को समझाता हूं, ध्यान से समझने की कोशिश करें, ठीक है। हम लोग लीवर के अंदर हैं, ठीक है, कहाँ है, लीवर के अंदर है, ठीक है। लीवर के अंदर का ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये नॉर्मल सेल, जैसे मान लो हेपेटोसाइट सेल्स है मान लो लीवर का, तो इसके अंदर ये माइटोकॉन्ड्रिया होगा, ठीक है, ये नॉर्मल सेल है, तो ये कुछ हिस्सा माइटोकॉन्ड्रिया का, कुछ हिस्सा सेल का है। अब इसको मैं यही समझा दे रहा हूं जिससे कि आप लोग बाद में इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो देखो होता क्या, शुरुआत कहां से हो रही है। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो मेरा फ्री अमोनिया पहुंच गया है, अमोनियम आयन, ये कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल करके, किससे मिल करके? कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल करके क्या बना लेती है? कार्बोमोइल फॉस्फेट। ध्यान देंगे, सबसे पहले शुरुआत में कार्बन डाइऑक्साइड और फ्री, भाई कार्बन डाइऑक्साइड तो मौजूद होता ही है सेल के अंदर, ठीक है ना। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर क्या बनाता है? कार्बोमोइल फॉस्फेट। ये स्ट्रक्चर याद ना हो कोई बात नहीं, नाम जरूर याद होना चाहिए। किसकी मौजूदगी में? कार्बामोइल फॉस्फेट सिंथेस वन की मौजूदगी में। और ये जो एंजाइम है ये सही काम करता है नाग की मौजूदगी में, ठीक है। ये नाग भी इंपॉर्टेंट है यहां पर, ठीक है। नाग क्या है? एन एस आई कुछ होता है इसका नाम, देखो यहां पे नाम मेंशन होगा। हम्म, ये यहाँ पे ग्रैप है एन एसिटाइल ग्लूटामेट। क्या है? एन एसिटाइल ग्लूटामेट, नाग, ठीक है। तो पहला स्टेप याद करेंगे जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनियम आयन दोनों मिल जाते हैं, कार्बोमोइल फॉस्फेट सिंथेस। आप लोग सिंपली क्या करेंगे, आप लोग इस तरह से डायग्राम बना सकते हैं, जैसे कि सिंपल इस टाइप, अरे आप इस टाइप से, और फिर हम्म इस टाइप से ये माइटोकॉन्ड्रिया दिखा देंगे इधर, फिर ये बाद बाकी अपना सेल आ जाएगा ये। क्लियर? ठीक, ठीक है ना, ये साइकिल का ही रूप है। बात समझ में आ रही है? ठीक है। या फिर सिंपल आप रिएक्शन याद करें इस तरह से, CO2 शुरुआत ऐसे कर लें, CO2 plus NH4 इस टाइप से, फिर जो कंपाउंड का नाम आ जाएगा, फिर वो कहाँ अंदर एंट्री कर रहा है एक और, तो जितना हिस्सा माइटोकॉन्ड्रिया में है उसको दिखा देंगे कि ये माइटोकॉन्ड्रिया में, जितना हिस्सा सेल के अंदर है वो दिखा देंगे सेल के अंदर है। चलो अब आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसका डायग्राम आप लोग ड्रॉ करेंगे, पूरा पूरा स्ट्रक्चर की जब हमें जरूरत नहीं है। तो इन दोनों को कंबाइन करेंगे तो कार्बामोइल फॉस्फेट मिल गया हमको, ठीक है। कार्बामोइल फॉस्फेट, फॉस्फेट ऑर्निथीन ट्रांसकार्बोमोइलेज की मौजूदगी में, जो कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ही है, ये इसको बदल देता है सिट्रुलिन में। किसमें बदल दिया? सिट्रुलिन में। क्लियर? अब जो सिट्रुलिन है वो निकल के बाहर आ गया सेल के अंदर, साइटोप्लाज्म में निकल के आ गया। सिट्रुलिन जो है वो एस्पार्टेट, देखो ये मिला एस्पार्टेट, ठीक है, एस्पार्टेट कंपाउंड, एस्पार्टेट के साथ ये सिट्रुलिन कंबाइंड करता है किसकी मौजूदगी में, कौन सा एंजाइम है? आर्जिनोसक्सिनेट सिंथेस, और हमको बना देता है आर्जिनोसक्सिनेट। क्या बन गया? आर्जिनोसक्सिनेट। तो ये पूरा का पूरा कंपाउंड हम देख सकते हैं, जो यहां पर ओ था इसके साथ ये पूरा का पूरा कंपाउंड मेरा आकर के ऐड हो गया। ये क्लियर है? ये एस्पार्टेट, ये एस्पार्टेट पूरा आकर के यहां पर ऐड हो गया है, ठीक।
अब जो आर्जिनोसक्सिनेट है वो आर्जिनोसक्सिनेस एंजाइम की मौजूदगी में यहाँ से बाकी कंपाउंड बाहर निकाल देगा फ्यूमरेट को, और क्या बन जाएगा, आर्जिनिन। आर्जिनिन के ऊपर आर्जिनेज नाम का एंजाइम एक्ट करेगा और ऊपर से इतना हिस्सा बाहर निकालेगा, ठीक है, यूरिया के रूप में ये हिस्सा बाहर निकल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एक ऑक्सी, आ, वाटर मॉलिक्यूल जाता है, इसको ब्रेक करता है और यहाँ से यूरिया मेरा बाहर निकल जाता है, और क्या बच गया मेरा, ऑर्निथिन, ठीक है ना। अब ऑर्निथिन, अच्छा यार स्टेप में एक चीज बताना भूल गया, ऑर्निथिन और कार्बामोइल फॉस्फेट ये दोनों आपस में कंबाइन करके सिट्रुलिन बनाते हैं। अब क्योंकि इसमें ये ऑर्निथिन बार-बार रिपीट होता है तो यही यहाँ पर एंट्री भी करता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, इसको हम लोग इस urea cycle को ऑर्निथिन साइकिल भी कहते हैं, ऑर्निथिन साइकिल भी कहते हैं। उम्मीद है बात आपको समझ में आ गई होगी। फिर से मैं दोहरा दूं, छोटा कर दूं थोड़ा सा, दिखाई दे रहा है। Carbon dioxide plus ammonium combined in the presence of carbamoyl phosphate synthase to produce carbamoyl phosphate, ठीक है। Now carbamoyl phosphate combined with ornithine in the presence of ornithine trans, uh, transcarbamoylase enzyme to produce citrulline. Citrulline converted to arginosuccinate in the presence of arginosuccinate synthase and aspartate. बात समझ में आ रही है ना? इसी प्रकार आपको फिर, आ, arginosuccinase act on arginosuccinate to form arginine, on arginine arginase enzyme act to form urea and produce ornithine. यही चार आपको सारे पॉइंट क्या करने हैं, लिख देने हैं, ठीक है, इस तरीके से। Carbamoyl phosphate synthase of mitochondria catalyzes the condensation of ammonium ion with CO2 to form carbamoyl phosphate. The step consumes 2 ATP. यहाँ पर कितने खर्च हो गए, 2 एटीपी खर्च हो गए। And is irreversible and rate limiting. Rate limiting step है। CPS require N-acetyl glutamate for its activity. तो वही वाली सारी कहानी है। तो बेटर आप ये रहेगा कि लिखने की बजाय आप ये वाला फ्लो चार्ट बना करके आए, ठीक है। वही सारी चीजें हैं, citrulline synthesize from carbamoyl phosphate, वही सारी बातें जो मैंने अभी रीड करी हैं वो सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। फाइनली जो यूरिया मेरा बन गया है उसका क्या होगा, डिस्पोजल, यानी कि बॉडी से बाहर जाएगा। Urea produce in the liver, जो ऊपर बेटा वही सारी बातें जो मैंने लिखी हुई है, ठीक है, इसे रीड नहीं कर रहा इनको मैं। यूरिया प्रोड्यूस, बाद बाकी तो नोट्स मिलेंगे वहाँ से देखना। Urea produce in the liver freely diffuses and is transported in blood. जो लिवर के अंदर यूरिया बनी वो इजीली फ्रीली ब्लड में चली जाती है और transported in blood to kidney, और फाइनली किडनी के पास पहुँचती है एंड एक्सक्रीटेड, वहाँ से बाहर निकल जाती है। A small amount of urea enters the intestine, कुछ हद तक जो यूरिया होती है वो इंटेस्टाइन में एंटर कर जाती है, ठीक है। जब इंटेस्टाइन में एंटर कर जाती है, where it is broken down to CO2, जहाँ पर वो CO2 में तोड़, तोड़ दी जाती है और अमोनिया में तोड़ दी जाती है by the bacterial enzyme urease. This is your MCQ.
कि बताओ जो यूरिया इंटेस्टाइन में जाती है या फिर इंटेस्टाइन में एक बैक्टीरिया है उसका एंजाइम का नाम बताओ जो वापस से यूरिया को, आ, सी ओ टू और अमोनिया में तोड़ देती है। This ammonia is either lost in the faeces, ये जो अमोनिया यहाँ क्रिएट हुई है या तो पॉटी से बाहर निकल जाती है, ठीक है, इन द फीसेस और एब्जॉर्ब्ड इनटू द ब्लड, या वापस से ब्लड में एब्जॉर्ब हो जाती है। इन रीनल फेलियर, अगर किडनी फेल हो जाए, रीनल मतलब kidney, the blood urea level is elevated, ठीक है, ब्लड का यूरिया बढ़ जाता है जिसको हम यूरीमिया कहते हैं, resulting in diffusion of more urea into the intestine, जिसकी वजह से इंटेस्टाइन में ज्यादा मात्रा में यूरिया क्या होती है, आ जाती है, and it's breakdown to ammonia, और फिर वो वहां से अमोनिया में टूटती है। Hyper ammonia, ammonemia, increased blood ammonia is commonly seen in patient of kidney failure. जाहिर सी बात है जिसकी किडनी प्रॉपर काम नहीं कर रही है, किडनी फेल है, उनका अमोनिया लेवल इंक्रीज कर जाता है। For these patient oral administration of antibiotic to kill intestinal bacteria is advised. ठीक है, हम्म, ओके, तो जाहिर सी बात है जब ब्लड का अमोनिया बढ़ गया है तो हमको और अमोनिया नहीं चाहिए, तो ये जो बैक्टीरिया है जो कि यूरिया को तोड़ के वापस से अमोनिया बना रहा है, तो हम चाहेंगे कि ये बैक्टीरिया अपना काम करना बंद कर दे, जिसकी वजह से एक एंटीबायोटिक दी जाती है, ये बैक्टीरिया अपना काम करना बंद कर देता है, खत्म हो जाता है थोड़े टाइम के लिए, जिससे कि वापस से अमोनिया नहीं बन पाती है और कुछ हद तक राहत मिलती है। क्लियर है? तो डिस्पोज हो गया पूरा यूरिया की कहानी समझ में आई। फिर से आंख बंद करेंगे, transamination, deamination, deamination में अमोनिया निकला, अमोनिया ट्रांसपोर्ट होकर लिवर में लाई गई, लिवर में urea cycle हुई, वहां से यूरिया बनी और किडनी से यूरिया बाहर हो गई। क्लियर? अब यहां पे छोटी सी चीज मैं द-, बता-, दिखाने की कोशिश कर रहा हूं, वो, वो चीज क्या है? वो चीज है integration between urea cycle and tricarboxylic acid cycle. तो अभी अभी हमने देखा था अमोनियम और ये मिलकर के क्या बना था, कार्बोमाइल फॉस्फेट, सिट्रुलिन और आर्जिनोसक्सिनेट। तो होता क्या है, जो हमारे ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल है उसमें जो ऑक्जेलो एसीटेट है वो भी एस्पार्टेट, वो क्या प्रोवाइड करवाता है, एस्पार्टेट, ठीक है, और वो इस प्रकार से हमारा urea cycle में क्या करता है, रोल प्ले करता है। तो ये कनेक्शन है, ठीक है। प्लस आर्जिनोसक्सिनेट अगर इधर नहीं जा रहा है तो वो फ्यूमरेट बना करके फ्यूमरेट यहाँ पे और एनर्जी प्रोवाइड करवा सकता है। तो ये आपस में इंटरकनेक्टेड है, just for knowledge, not necessary to learn this, okay, just for knowledge है। यहां से CO2 निकलता है, वो CO2 यहां पे जाता है और इस प्रकार, तो आपस में कनेक्टेड है ये दोनों। क्लियर है?
चलिए लास्ट में हम देखते हैं decarboxylation, very simple topic. Decarboxylation में क्या था? Decarboxylation is the reaction by which CO2 is removed. Carbon dioxide को रिमूव कर दिया जाता है फ्रॉम द COOH group. मैंने पहले बताया था कि जो मेरे पास अमीनो एसिड है, ठीक है, इसका जो COOH ग्रुप यहां होता है, इस बार कार्बन डाइऑक्साइड हम यहां से हटा रहे हैं, तो बचा हुआ पार्ट मेरे पास क्या बचता है, ये जो पार्ट मेरे पास बच जाएगा ये क्या हो जाएगा, अमीन कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, अमीन, ठीक है ना। तो CO2 remove from COH group, ये आप मार्क करके याद करेंगे कि कहां से रिलीज किया जा रहा है। Of an amino acid as a result an amine is formed, जिसकी वजह से कोई ना कोई अमीन हमारा क्रिएट होता है। अब अमीन कौन-कौन से होते हैं मैं आप लोगों को बता दूं, जैसे कि ट्रिप्टोफैन, इसमें से CO2 निकल जाएगा, 5 हाइड्रोक्सी ट्रिप्टोमाइन, क्या बन गया, ट्रिप्टामाइन बन गया, हिस्टामाइन बन गया। These are very important chemicals for our body, ठीक है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी नॉर्मल फिजियोलॉजिकल एक्टिविटी कर पाती है। क्लियर, सिंपल सी कहानी, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं, ये डेफिनेशन लिख करके एग्जांपल दे सकते हो, ठीक है। The reaction is catalysed by enzyme decarboxylase. Decarboxylase नाम का एंजाइम इसको क्रिएट कराता है, which require pyridoxal phosphate B six P O four, ठीक है, ये इसका नाम याद रख लेंगे एज अ कोएंजाइम। यहां पर पायरिडॉक्सल फॉस्फेट प्लेन नहीं होकर के पायरिडॉक्सल फॉस्फेट इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है ना। Tissue like liver, kidney, brain possess the enzyme decarboxylase and also by microorganism on intestinal tract. तो ठीक है, decarboxylation हमारा लिवर, किडनी, ब्रेन सब जगह हो रहा है, साथ साथ में हमारे इंटेस्टाइन में भी ये वाले डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम पाए जाते हैं, तो decarboxylation हर जगह हो रहा है हमारी बॉडी में। The enzyme remove CO2 from COH and convert the amino acid to corresponding amine, और उसको करस्पॉन्डिंग अमाइन में कन्वर्ट कर देता है। तो यहां से आप लोग क्या करेंगे, एग्जाम्पल याद करेंगे। सीरोटोनिन न्यूरोट्रांसमीटर है, हम सबको पता है, जो कि किससे बन रहा है, ट्रिप्टोफैन से बन रहा है, जो कि एक न्यूरोट्रांसमीटर है। हिस्टामाइन, ठीक है ना। अच्छा, सीरोटोनिन क्या क्या कंट्रोल करता है, क्यों इंपॉर्टेंट है, it regulate sleep, sleep behaviour, blood pressure etcetera. Serotonin नहीं होगा तो हमारा स्लीप डिस्टर्ब हो जाएगा, हमारा बीपी डिस्टर्ब हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट है कौन, सीरोटोनिन। किससे बन रहा है, ट्रिप्टोफैन से। कैसे बन रहा है, decarboxylation से, ठीक है। हिस्टामाइन, हिस्टामाइन एक वैसोडायलेटर है, लोअर बीपी, बीपी बढ़ता है तो बीपी को लो करने में काम आता है। It stimulate gastric HCl secretion, पेट में एचसीएल को बढ़ाता है जब खाना के, जब खाना वगैरह खाते हैं, ठीक है। तो देखो हिस्टिडीन से हमारा क्या बनता है, हिस्टामाइन बनता है। हमारी बॉडी में जो एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं वो भी हिस्टामाइन करवाता है। तो हमारी बॉडी के लिए कुछ जो खास केमिकल्स हैं वो decarboxylation ऑफ अमीनो एसिड्स के बाद बनते हैं। फिर गाबा, ग्लूटामेट का decarboxylation होता है और क्या बनता है, gamma amino butyric acid. Inhibit the transmission of nerve impulse, hence it is an inhibitory neurotransmitter.
ठीक है ना। गाबा का रोल बहुत बड़ा है, ये ट्रांसमिशन को रोकता है कई बार, ठीक है ना। तो ये इनहिबिटरी इफेक्ट दिखाता है, हम लोगों ने पढ़ा होगा आप लोगों ने फार्माकोलॉजी के अंदर, ठीक है ना। Then the synthesis of catecholamines, ये भी आप लोगों ने पढ़ रखा है। कौन कौन होते हैं इसके अंदर? डोपामाइन, नॉरएपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन, ये सब हमारा अमीनो एसिड से बन रहा है, ठीक है। फॉर्म टायरोसिन रिक्वायर पीएलपी, ठीक है, टायरोसिन से बनते हैं। ये पहले डोपामाइन बदलेगा, फिर डोपामाइन में, फिर नॉरएपिनेफ्रिन, नॉरएपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन में, और ये सब हमारा नर्वस रेगुलेशन, हमारे न्यूरो सिस्टम को कंट्रोल करते हैं। तो अल्टीमेटली जो decarboxylation था वो अलग था, transamination, deamination, deamination के बाद urea cycle, ये आपस में कनेक्टेड है, ठीक है ना। और जो decarboxylation है लास्ट में जो पार्ट है वो अलग है, क्योंकि decarboxylation होने के बाद जो कंपाउंड बनते हैं वो हमारी बॉडी में यूटिलाइज होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, तो this is all about the, this is all about the protein metabolism और you can say metabolism of amino acid. और हमेशा की तरह नोट्स आपको इस लेक्चर के लिए वीडियो के लिंक में मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम आएगा तो हमेशा की तरह आप लोग मुझे कॉल कर सकते हो। और जैसे बहुत बच्चे जुड़ रहे हैं हमारे साथ, है ना, फ्यूचर की एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए प्लस d pharm secondyear की प्रिपरेशन के लिए, तो आप भी इस ऐप से जुड़ सकते हो जहां पे आप बहुत अच्छे से तैयारी कर सकते हो। और सबसे जरूरी बात, पढ़े चाहे जैसे भी, सेल्फ स्टडी करें, वीडियो से पढ़ें, आ, ऐप में आके पढ़ें, बट सबसे ज़्यादा जरूरी क्या है, रिवीजन। रिवीजन करते रहें, पढ़ते रहें। All the best.